तो आज हम एक टॉपिक पढ़ने वाले हैं बायोलॉजी का। टॉपिक का नाम है ग्रंथियाँ और हार्मोन। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसमें कुछ चीजें हम लोग नोट से ही समझ लेंगे, कुछ चीजें जो है मैं चार्ट्स और डायग्राम्स के थ्रू समझाने वाला हूं। देखिए, ग्रंथियाँ और हार्मोन, सबसे पहले इसको समझाता हूं। ग्रंथियाँ और हार्मोन एक बहुत ही important topic, exam point of view से काफी क्वेश्चंस आते हैं, साथ ही साथ दैनिक जीवन में भी हमें इनके बारे में आइडिया होना जरूरी है। क्या होती हैं ग्रंथियां? तो ग्रंथियां छोटी छोटी संरचनाएँ हैं, छोटी छोटी स्ट्रक्चर्स हैं जो कि तरल रासायनिक पदार्थ या कि यानी कि केमिकल रिलीज करती हैं लिक्विड की फॉर्म में। यानी ग्रंथियाँ ऐसी संरचनाएँ हैं, ऐसी स्ट्रक्चर्स हैं, ठीक है, जो कि लिक्विड केमिकल्स छोड़कर तरल रासायनिक पदार्थ लिक्विड कंडीशन में केमिकल सब्सटेंसेस जो है वो रिलीज करती हैं, मुक्त करती हैं। और वो जो रासायनिक पदार्थ हैं वो हमारे शरीर की क्रियाओं को, मेटाबॉलिज्म को, हमारे शरीर की एक्शंस को, हमारी बॉडी के फंक्शंस को, हमारे अंगों के क्रियाकलापों को प्रभावित करते हैं, नियंत्रित करते हैं। ये जो स्ट्रक्चर्स हैं ग्रंथियाँ कहलाती हैं। तो आपसे पूछा जाए ग्रंथियाँ क्या है, आप साफ कहोगे शरीर की ऐसी स्ट्रक्चर जो कि है ना, जो बॉडी के जो पदार्थ होते हैं उन्हीं से कुछ नया बनाती हैं। यानी कि बॉडी के अंदर के सब्सटेंसेस को यूज करते ही, प्रोटीन यूज करके, अमीनो एसिड यूज करके, या फिर आप कह सकते हो, या फिर जो है स्टीरॉइड्स बॉडी में जो हो रहे हैं उनको यूज करके, मतलब जो ग्रंथियाँ होती हैं वो क्या कर रही हैं, वो विभिन्न प्रकार के केमिकल्स बना रही हैं। केमिकल कहाँ से बना रही है? जो बॉडी में ऑलरेडी अवेलेबल चीजें हैं, प्रोटीन है, अमीनो एसिड्स हैं, स्टीरॉइड्स हैं, उनसे बना रही है, ठीक है। तो शरीर की ऐसी स्ट्रक्चर्स जो बॉडी के जो सब्सटेंसेस हैं उनसे कुछ नया बनाती हैं, और केमिकल जो लिक्विड केमिकल की फॉर्म में, लिक्विड केमिकल्स की फॉर्म में क्या करती हैं, रिलीज करती हैं, अपना स्राव मुक्त करती हैं, शरीर के ऑर्गन्स को और शरीर के सिस्टम्स की फंक्शनिंग को क्या करती हैं, प्रभावित करती हैं। पूछा जा रहा है ग्रंथियों में पसीना हो सकता है, सीबम हो सकता है, तेल हो सकता है, दूध हो सकता है, विभिन्न प्रकार के एंजाइम हो सकते हैं, हार्मोन हो सकते हैं। ये ग्रंथियों के द्वारा रिलीज की जा रही है चीजें। आगे और डिटेल में चीजें पढ़ेंगे। देखो, ग्रंथियों को जिस सिस्टम में पढ़ा जाता है वो है रासायनिक समन्वय तंत्र, केमिकल कोऑर्डिनेशन सिस्टम। यानी ग्रंथियों का जो स्टडी है या ग्रंथियों का जो पूरा का पूरा फंक्शन है वो किस तंत्र में आता है। जैसे जैसे सांस लेने की क्रिया श्वसन तंत्र में आती है, खाने को पचाना डाइजेस्टिव सिस्टम में आता है, है ना, जो संतान उत्पत्ति की प्रोसेस है वो रिप्रोडक्टिव सिस्टम में आती है, मूत्र बनाने की प्रक्रिया, ब्लड को छानने की प्रक्रिया जो है उत्सर्जन तंत्र एक्सक्रीटरी सिस्टम में आती है। उसी प्रकार हमारी जो बॉडी के ग्लैंड्स हैं और ग्लैंड्स के द्वारा जो केमिकल्स रिलीज किए जा रहे हैं, उन केमिकल्स के द्वारा जिन जिन ऑर्गन्स को, जिन जिन सिस्टम्स को प्रभावित किया जा रहा है, वो सारा का सारा किसमें पढ़ा जाता है, केमिकल कोऑर्डिनेशन सिस्टम। अब क्वेश्चन पूछा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये केमिकल कोऑर्डिनेशन सिस्टम किसके समान है? ये तंत्रिका तंत्र के समान है।
यानी कि तंत्रिका तंत्र भी तो यही काम करता है, अरे नर्वस सिस्टम भी तो यही काम करता है, ये पहले भी डिस्कस किया है मैंने नर्वस सिस्टम में। नर्वस सिस्टम भी तो यही काम करता है, बॉडी के अंगों को प्रभावित करता है, बॉडी के ऑर्गन्स और सिस्टम्स पर कंट्रोल मैनेज करता है। तंत्रिका तंत्र जिसका हेड ब्रेन है, तो ब्रेन भी तो पूरी बॉडी पर अपना नियंत्रण बना के रखता है, ब्रेन भी तो पूरी बॉडी के क्रियाकलापों को प्रभावित करता है, लेकिन अंतर है तंत्रिका तंत्र और रासायनिक समन्वय तंत्र में जो सबसे मेजर डिफरेंस है प्यारे बच्चों, वो क्या है? वो दोस्तों रासायनिक समन्वय तंत्र स्लो है, जबकि तंत्रिका तंत्र जो है वो फास्ट है। यानी तंत्रिका तंत्र की क्रियाविधि जो होती है बहुत फास्ट होती है, है ना भाई। मेरा नर्वस सिस्टम ने मुझे कहा कि हाथ को हटाओ, ऐसे मैंने ऐसे कर दिया, ऐसे घुमाओ, तुरंत रिएक्शन फास्ट। मैं जो बोल रहा हूं ये मैसेज मुझे कहां से आ रहा है? ब्रेन से आ रहा है और क्विक हो रहा है। लेकिन जो रासायनिक समन्वय तंत्र है, जो ग्रंथियां और हार्मोन के प्रभाव है, वो तुरंत नहीं होते, वो थोड़े स्लो होते हैं, है ना, इतने क्विक नहीं होते। ठीक है, चलिए अब ग्रंथियां जो हमारी बॉडी में है वो तीन प्रकार की हैं। क्लियर? ग्रंथियां तीन प्रकार की है, एक्सोक्राइन, एंडोक्राइन, मीजोक्राइन। बहिस्रावी ग्रंथियां, अंतःस्रावी ग्रंथियां, मिश्रित ग्रंथियां। कितने प्रकार की ग्रंथियां हमारी बॉडी में? तीन प्रकार की ग्रंथियां हैं, बहिस्रावी, अंतःस्रावी, मिश्रित। इसी को समझाने वाला हूं, देखिएगा दोस्तों। सबसे पहले बहिस्रावी, नाम से ही पता चल रहा है बहिस्रावी। ये बहिस्रावी ग्रंथियां क्या होती हैं? बहिस्रावी ग्रंथियां, नाम ही है बहिस्रावी, स्रावी का मतलब रिलीज करना, बहि का मतलब बाहर, किसके बाहर? अंग के बाहर। यानी समझिए ये वे नलिकाएं हैं जो अपना जो भी मुक्त करती है ना, वो नलिका के माध्यम से सीधा ऑर्गन के ऊपर छोड़ देती हैं। यानी कि बहिस्रावी ग्रंथियां, देखिएगा, ऐसी ग्रंथियां जिनमें अपना स्राव ले जाने के लिए डक्टेड होती हैं। डक्टेड का मतलब इनमें नलिका होती है, नलिका जैसी संरचना होती है। ये अपना स्राव किसी निश्चित स्थान पर अथवा किसी अंग पर ले जाते हैं, इसलिए इन्हें नलिका युक्त ग्रंथियां कहते हैं। ये नलिका के माध्यम से बहिस्रावी सीधा अंग के बाहर छोड़ देती हैं, जो भी मुक्त करती है उसको ट्यूब की सहायता से सीधा अपने टारगेटेड ऑर्गन पर, अपने लक्ष्य अंग तक भेज देती हैं। ठीक है, बहिस्रावी ग्रंथियों द्वारा या तो एंजाइम मुक्त किए जाते हैं या अन्य रासायनिक पदार्थ मुक्त किए जाते हैं। यानी बहिस्रावी ग्रंथियां जो मुक्त करेंगी वो तो या तो एंजाइम करेंगी या अन्य पदार्थ। अन्य पदार्थों में क्या हो सकता है, जैसे पसीना, स्वेट, ठीक है, जैसे जैसे कि दुग्ध, दूध, ऑयल, ठीक है, जैसे कि हमारे हमारे म्यूकस, श्लेष्मा हमारे नाक में होती है, पाचन तंत्र में होती है, है ना, जैसे कि जैसे कि आपके पसीना हो गया, दुग्ध हो गया, श्लेष्मा हो गया, जैसे कि कान के अंदर जो मोम होता है, कान में मोम जमा हो जाता है ना, वैक्स, उसे बोलते हैं सिरुमीन, है ना, तो सिरुमीन मुक्त कर सकती हैं। क्लियर? हमारे कान में जो मोम जमा हो जाता है, मैल जमा हो जाता है, उसको सिरुमीन सिरुमीन बोलते हैं। तो स्वेट हो गया, पसीना हो गया, इसके अलावा आंसू, आंसू हो गए, पसीना हो गए, है ना, ये सब क्या है? ये सब बहिस्रावी ग्रंथियों के उत्पाद हैं जो या तो एंजाइम की फॉर्म में होंगे या फिर वो किसी अदर फॉर्म में होंगे। आंसुओं में भी एंजाइम होता है, पसीनों में भी एंजाइम पाया जाता है, ठीक है, क्लियर, बात समझ में आ रही है। तो बहिस्रावी ग्रंथियां बेटा वे ग्रंथियां हैं जो किसी नलिका के माध्यम से, जो किसी ट्यूब के माध्यम से अपना जो भी स्राव है उसको सीधा ऑर्गन के ऊपर भेज देती हैं, सीधा अंग के ऊपर भेज देती हैं, उनको बहिस्रावी कहते हैं, ठीक है। मैं स्क्रीनशॉट कैप्चर करवा रहा हूं, क्लियर, देखना। अब मैं डायग्राम के थ्रू आपको एक चार्ट के थ्रू चीजें समझा देता हूं, देखना। देखो क्या होता है, आपके सामने कौन सी ग्रंथियां हैं? ग्लैंड्स, ग्रंथियां। ग्रंथियां कितने प्रकार की हो गई बेटा? ग्रंथियां तीन प्रकार की हो गई। तीन प्रकार की कौन कौन सी? एक्सोक्राइन, एक्सोक्राइन को क्या बोलेंगे? बहिस्रावी। दूसरी कौन सी हो गई? एंडोक्राइन, एंडोक्राइन को क्या बोलेंगे? अंतःस्रावी। और तीसरा मिश्रित, मीजोक्राइन। समझना मेरी बात, मेरी बात समझना। देखो अब क्या होता है, अंतःस्रावी जो बहिस्रावी ग्रंथियां हैं ये क्या करती हैं? ये नलिका युक्त होती हैं, इनमें ट्यूब होती है, नलिका युक्त होती है। और ये रिलीज क्या कर रही हैं? ये रिलीज कर रही हैं क्या? ये रिलीज कर रही हैं एंजाइम या अन्य पदार्थ मुक्त करती हैं, एंजाइम या अन्य पदार्थ मुक्त करती हैं। एग्जाम्पल की बात करें तो लीवर बहिस्रावी ग्रंथि है, हमारी अश्रु ग्रंथियां जो हैं, हमारी टीयर ग्लैंड्स, वो भी बहिस्रावी ग्रंथियां हैं। और भी ऑप्शंस मैं आपको बताऊंगा आगे चल के, ठीक है। अंतःस्रावी ग्रंथियां ये नलिका विहीन होती हैं, ट्यूबलेस होती हैं, यानी अंतः का नाम ही क्या है? अंतः। अंतः का मतलब ये किसमें घोलती हैं? ये ब्लड में घोलती हैं, ब्लड में स्राव मुक्त करती हैं। जो भी मुक्त करेंगी किसमें मुक्त करेंगी? ब्लड में स्राव मुक्त करती हैं, यानी ये अपना जो रिलीज है वो किसमें छोड़ देती हैं? ब्लड में। और फिर ब्लड के साथ चक्कर लगा के वो जो अपना जो भी पदार्थ है वो टारगेटेड ऑर्गन पे पहुंच जाएगा। क्लियर हुई बात? क्लियर। तो ये ये जो होती हैं बहिस्रावी, ये नलिका के माध्यम से सीधा लक्ष्य अंग तक पहुंचाती हैं, जबकि अंतःस्रावी जो होती है इनको लक्ष्य पर लेना देना नहीं है, ब्लड में छोड़ देती है, इनको भरोसा है कि ब्लड घूम घाम के टारगेट पे पहुंचा देगा मसाले को, है ना। क्लियर। अच्छा, बहिस्रावी अंतःस्रावी ग्रंथियों के लिए मैं एक ट्रिक आपको बताऊंगा। अंतःस्रावी ग्रंथियों की एक ट्रिक आप देखेंगे, है ना, ये मैं आगे चल के इसको एक्सप्लेन करूंगा। थारी पीपी पे थारे बिरजू अंकल का अधिकार है, थारी पीपी पे थारे बिरजू अंकल का अधिकार है। थायराइड, पैराथायराइड, पीयूष, है ना, पीनियल, ये सारे के सारी जो ग्रंथियां हैं, ये ट्रिक है। क्लियर? ये ट्रिक को मैं एक्सप्लेन करूंगा अभी आज ही की क्लास में। क्लियर? तो एक ट्रिक है जिससे कि आप नलिका विहीन यानी कि अंतःस्रावी ग्रंथियों को, अच्छा अंतःस्रावी ग्रंथि जो रिलीज करती हैं ये हार्मोन रिलीज करती हैं। आपसे पूछा जाए एक ग्रंथि जो हार्मोन मुक्त कर रही है, बताओ कैसी ग्रंथि होगी, आप बोलेंगे साहब अंतःस्रावी होगी। एक ग्रंथि जो एंजाइम रिलीज कर रही है कैसी होगी बेटा, वो बहिस्रावी होगी। मिश्रित ग्रंथि वो होगी जो अंतःस्रावी का भी काम कर रही है और बहिस्रावी का भी काम कर रही है। फोर अंतःस्रावी से हार्मोन निकलेगा और बहिस्रावी से क्या निकलेगा, एंजाइम निकलेगा। और ऐसी ग्रंथि का एग्जाम्पल हमारे लिए अग्नाशय ग्रंथि। अग्नाशय को पक्वाशय भी बोलते हैं और इसको पैंक्रियाज बोलते हैं। ये सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि है, है ना। क्लियर? ये एक प्रकार की क्या है, मिश्रित ग्रंथि है। क्लियर? अग्नाशय, ठीक है। तो अग्नाशय ग्रंथि हार्मोन भी रिलीज कर रही है, अग्नाशय ग्रंथि एंजाइम भी रिलीज कर रही है, ठीक है। तो ये आ, हमारा जो है ये भी स्क्रीनशॉट हमारा कैप्चर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब हम क्या करेंगे, अब हम एक एक के बारे में डिटेल में चीजों को लेंगे, ठीक है। देखना, हम जब इसको पढ़ते हैं, आइएगा, हम जब इसको पढ़ते हैं तो हम क्या पढ़ेंगे, देखो हम पढ़ेंगे कि बहिस्रावी ग्रंथियां कौन कौन सी हैं और अंतःस्रावी ग्रंथियां कौन कौन सी हैं, ठीक है। चलिए देखो, यस, देखो भाई ध्यान दो जरा। आपसे पूछा जाए सबसे पहले जो हमारी पसीना ग्रंथियां हैं, स्वेद ग्रंथियां, इनको बोला जाता है स्वेट ग्लैंड्स, ठीक है। ये अपना स्राव त्वचा के ऊपर ही छोड़ती हैं पसीना ग्रंथियां, बिल्कुल। दुग्ध ग्रंथियां जो है, है ना, ये भी अपना स्राव नलिकाओं के माध्यम से स्तनों में, है ना, जो मेमोरी ग्लैंड्स होती है जिनसे दूध का उत्पादन होता है। इसके अलावा देखिए लीवर, यकृत, जिगर, कलेजा, इसी को बोलते हैं। बॉडी की लार्जेस्ट ग्लैंड है, सबसे बड़ी बहिस्रावी ग्रंथि भी है और सबसे बड़ी ग्रंथि भी है पूरी बॉडी की, लार्जेस्ट ग्लैंड। इसके अलावा अश्रु ग्रंथियां, लैक्राइमल ग्रंथियां, इसमें एक वर्ड छिपा हुआ है क्राई। क्राई यानी क्या होता है, रोना, रोते हैं तो आंसू आते हैं, है ना। तो लैक्राइमल ग्लैंड जो होती है उससे आंसू मुक्त होते हैं। पसीना ग्रंथियां, पसीना ग्रंथियों को स्वेद ग्रंथियां बोलते हैं, है ना, स्वेट ग्लैंड्स, पसीना निकल रहा है। लार ग्रंथियां, सैलाइवरी ग्लैंड्स हमारे होती है, सैलाइवरी ग्लैंड्स। इसके अलावा म्यूकस या श्लेष्मा ग्रंथियां, म्यूकस ग्रंथि, श्लेष्मा ग्रंथि नाक में भी होती है, पाचन तंत्र में भी होती है, नाक में भी है और पाचन तंत्र में भी है, है ना। जब जुकाम होती है तो नाक की श्लेष्मा ग्रंथि क्या हो जाती है, सूज जाती है, इस कारण नाक बंद हो जाती है। सेबेसियस ग्रंथियां, इनको तेल ग्रंथियां बोलते हैं, हमारी त्वचा में पाई जाती हैं तेल ग्रंथियां, है ना। आपने देखा होगा हमारा जो पसीना है, ठीक है, उसमें पानी होता है, NaCl होता है, नमक होता है, पानी होता है, ठीक है। साथ ही साथ कुछ जो है स्टेरोल्स होते हैं, कुछ जो है चिकने चिपचिपे पदार्थ होते हैं, वो कौन सी ग्रंथियों के द्वारा निकलते हैं, सेबेसियस ग्रंथियां, ये सेबेसियस ग्रंथियां क्या मुक्त कर रही है? सीबम। सीबम क्या है? एक चिपचिपा पदार्थ है जो कि त्वचा की तेल ग्रंथियों द्वारा निकल रहा है। इसके अलावा जठर ग्रंथियां, गैस्ट्रिक ग्लैंड्स, इनके द्वारा पाचन तंत्र में क्या निकल रहा है, है ना, जो जठर रस है वो निकल रहा है। इसके अलावा सिरुमीन ग्रंथियां, ये कान में पाई जाती हैं, ठीक है। इसके अलावा बात करें छोटी आंत में जो है ब्रूनर्स ग्रंथियां, ब्रूनर्स ग्रंथि ये कहां पाई जाती है? छोटी आंत में पाई जाती है। और भी बहुत सारे एग्जाम्पल आपको बहिस्रावी के मिल जाएंगे, ठीक है। क्लियर हुई बात यहां तक? चलिएगा, तो हमारे सामने ऑप्शंस की बात करें तो लीवर हो गया, हमारी अश्रु ग्रंथि हो गई, पसीना ग्रंथियां हो गई, लार ग्रंथियां हो गई, श्लेष्मा ग्रंथियां हो गई, है ना, जठर ग्रंथियां जिनसे पाचक रस वगैरह निकल रहे हैं वे हो गया, सिरुमीन ग्रंथियां हो गई जो कान में पाई जा रही हैं, ब्रूनर्स ग्रंथि छोटी आंत में पाई जा रही है। सारी की सारी कैसी ग्रंथियां हैं? बहिस्रावी। स्क्रीनशॉट लीजिएगा, ठीक है। अब हम आगे बात करेंगे, देखना अब दोस्तों अंतःस्रावी की बात करते हैं। देखना अंतःस्रावी के बारे में ध्यान दीजिएगा। अंतःस्रावी ग्रंथियां, इसको बड़े प्यार से समझना है। देखिए अंतःस्रावी ग्रंथियां नलिका विहीन होती हैं, ये आपने समझ ही लिया है, ठीक है। अंतःस्रावी ग्रंथियां कैसी होती हैं? नलिका विहीन होती हैं। देखिए नलिका जैसी संरचना नहीं होती, ट्यूब नहीं होती, अपना स्राव सीधे ब्लड में छोड़ देती हैं, इसलिए संपूर्ण शरीर पर प्रभाव पड़ता है। इनसे निकलने वाले स्राव क्या होते हैं? हार्मोन्स होते हैं, ठीक है। थॉमस एडिसन को अंतःस्रावी विज्ञान का जनक, वेरी गुड। अंतःस्रावी तंत्र के अध्ययन को एंडोक्राइनोलॉजी बोलते हैं, and father of endocrinology, father of endocrinology, है ना, ये क्या है आपका, है ना, जो है थॉमस एडिसन। हार्मोन वर्ड किसने दिया? स्टार्लिंग नाम के व्यक्ति ने दिया। Hormones are chemical messengers, hormone एक प्रकार के क्या है? केमिकल मैसेंजर्स हैं, है ना। हार्मोन जो है क्या करते हैं? मैसेज देते हैं, रासायनिक संदेशवाहक हैं। अब आपसे पूछा जाए अंतःस्रावी ग्रंथियों को याद करने के लिए मैंने आपको एक ट्रिक बताई थी, ठीक है। थारी पीपी पे थारे बिरजू अंकल का अधिकार है। देखिए थारी से बन गया थायराइड, पी से बन गया पीनियल, पी से बन गया पीयूष, पे से बन गया पैराथायराइड, है ना, थारे से बन गया थाइमस, बिरजू से बन गया वृषण, अंकल से बन गया अंडाशय, अधिकार से बन गया अधिवृक्क एड्रिनल और है से हाइपोथैलेमस। अब सुनना मेरी बात, देखो थारी थायराइड गला, पीनियल पीयूष, ये दोनों कहां होती है? मस्तिष्क में होती है, ठीक है। नाम पैराथायराइड है, पैराथायराइड ग्रंथि थायराइड के अंदर होती है। पैराथायराइड ग्रंथि कहां होगी? थायराइड के अंदर होगी, ठीक है। थाइमस ग्रंथि हृदय के पास होती है, हृदय के पास थाइमस ग्रंथि होती है। वृषण और अंडाशय कहां होते हैं? उदर गुहा के नीचे।
उदर गुहा एब्डोमिनल कैविटी के नीचे होते हैं, ठीक है। एड्रिनल ग्रंथि अधिकार ये कहां होती है? एड्रिनल, एड का मतलब ऊपर, रीनल का मतलब किडनी, तो ये किडनी के ऊपर होती है। और हेफोर हाइपोथैलेमस ये कहां होता है? ब्रेन, ये मस्तिष्क में होता है, ठीक है। तो आप ये चीजें याद रखना, थायराइड गले में होती है, सबको पता है, पीनियल पीयूष मस्तिष्क में है ना, और पैराथायराइड थायराइड के अंदर होती है। थाइमस ग्रंथि हृदय के पास है, आपसे पूछा जाए आपके दिल के सबसे करीब कौन है, है ना, थाइमस ग्रंथि। वृषण अंडाशय उदर गुहा के नीचे होते हैं, पेट के नीचे, श्रोणी प्रदेश भी कहते हैं, है ना, पेल्विक रीजन। इसके बाद अधिवृक्क एड्रिनल, एड्रिनल ग्रंथि किडनी के ऊपर होती है, और फिर हो गया ब्रेन, मस्तिष्क, ठीक है। बात समझ में आ गई क्या? बोलिएगा, स्क्रीनशॉट कैप्चर कीजिए। अब हम क्या करेंगे, अब हम एक एक ग्रंथि को यहां से पढ़ेंगे, ठीक है। एक एक ग्रंथि पढ़नी है अपने को। सबसे पहले बेटा, ठीक है, मिश्रित ग्रंथि का एग्जाम्पल हमने पढ़ी लिया। सबसे पहले हम बात करेंगे थायराइड। देखिए, जो चीजें नोट से पढ़ी जा सकती हैं नोट से पढ़ लेंगे, क्योंकि टाइम हमें बचाना है। सबसे पहला हमारे पास एग्जाम्पल है, सबसे पहली चीज पढ़ रहे हैं थायराइड। थायराइड का दूसरा नाम है अवटु ग्रंथि, इतना आपको पता है। थायराइड जो है, ठीक है, थायराइड ग्रंथि जो है कहां पाई जाती है, है ना, गले में, आपकी जो ट्रेकिया है श्वास नली के पास। याद रखना थायराइड ग्रंथि में कितनी पाली होती है? दो पाली, ठीक है, दो पालियां होती हैं। क्लियर। थायराइड ग्रंथि शरीर की सबसे बड़ी एंडोक्राइन ग्रंथि, याद रखना शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि लीवर है, लेकिन एंडोक्राइन ग्रंथियों में लार्जेस्ट एंडोक्राइन ग्लैंड्स, शरीर की सबसे बड़ी अंतःस्रावी जो ग्रंथि है वो क्या है? वो आपके थायराइड है। क्लियर। थायराइड एच आकार की या तितली के आकार की ग्रंथि है। एक्चुअली दो पालियां हैं ऐसे, ठीक है, तो ऐसे तितली के जैसी लगती है। क्लियर। तो इसको एच आकार की या क्या बोलते हैं भाई, आप ऐसे मान के चलिए ऐसे, ठीक है। तो दो पालियां हैं, तितली के आकार की ग्रंथि है, श्वास नली के दोनों ओर पाई जाती है थायराइड। क्लियर। थायराइड के द्वारा जो हार्मोन निकल रहा है, गुलाबी रंग की ग्रंथि है, ये भी याद रखिएगा। थायराइड के द्वारा जो हार्मोन निकल रहा है उसका नाम क्या है? थायरोक्सिन। थायरोक्सिन हार्मोन थोड़ा लेवल पे जाएंगे, दो प्रकार का होता है, T three T four, tri iodothyronine, tetra iodothyronine. Actually देखा जाए तो दोनों में आयोडीन है, है ना, तो ट्राई आयोडोथायरोनिन, टेट्रा आयोडोथायरोनिन, है ना। ट्राई आयोडोथायरोनिन जो है ये अधिक शक्तिशाली है, आयोडीन युक्त हार्मोन है, और टेट्रा आयोडोथायरोनिन जो है ये पैंसठ से नब्बे प्रतिशत के लगभग, यानी देखा जाए तो टी फोर ज्यादा पाया जाता है, टी थ्री कम पाया जाता है, लेकिन ज्यादा शक्तिशाली क्या है? टी थ्री है। क्लियर। तो थोड़ा याद रखिएगा, T three tri iodothyronine, tetra iodothyronine, ठीक है, दोनों में आयोडीन है।
क्वेश्चन देखिए इंपॉर्टेंट, यह हार्मोन भोजन के ऑक्सीकरण, ये इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जाए मेटाबॉलिज्म को, हमारी बॉडी का उपापचय को कौन नियंत्रित करता है, तो आप बोलेंगे साहब थायराइड ग्रंथि नियंत्रित करती है। हमारी बॉडी के बीएमआर को, बेसिक मेटाबॉलिक रेट, हमारी बॉडी की आधारीय उपापचयी दर। इसीलिए आपने देखा होगा कि जिनको थायराइड की प्रॉब्लम होती है, है ना, जिनको थायराइड ग्रंथि की समस्या होती है, तो या तो बहुत ज्यादा मोटे हो जाते हैं या बहुत ज्यादा पतले हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि उनका बॉडी का मेटाबॉलिज्म जो है ना वो डिस्टर्ब हो जाता है। अब मेटाबॉलिज्म अगर ज्यादा हो गया है तो उसकी वजह से आपका वजन बढ़ेगा, मेटाबॉलिज्म एकदम कम हो गया है या ऐसी चीजें। देखो मेटाबॉलिज्म में दो प्रकार की क्रिया होती है, संश्लेषण, संश्लेषणकारी और विघटनकारी, कैटाबॉलिज्म, एनाबॉलिज्म, है ना। इनमें एक में क्या होता है, नए मॉलिक्यूल ज्यादा बनते हैं, एक में मॉलिक्यूल टूटते ज्यादा हैं। तो जिसमें मॉलिक्यूल ज्यादा बन रहे हैं तो आपका वेट बढ़ेगा, टूट रहे हैं तो वेट घटेगा। क्लियर। थायराइड ग्रंथि को टेम्पो ऑफ लाइफ कहते हैं, जीवन का टेम्पो कहा जाता है बच्चों। क्यों? क्योंकि जिस तरह से टेम्पो जो है धीरे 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 करके आपको आगे बढ़ाता है, है ना, ऐसे ही मंजिल तक पहुंचाता है, उसी प्रकार थायराइड ग्रंथि धीरे धीरे आपके मेटाबॉलिज्म को मैनेज करती है। देखो थायराइड ग्रंथि आपके हार्ट बीट को और आपकी श्वसन दर को भी मैनेज करती है, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। मेंढक का लार्वा टेडपोल कहलाता है। मेंढक का लार्वा जब वयस्क में बदलता है तो इस प्रोसेस को कायांतरण या मेटामॉर्फोसिस कहते हैं। ये याद रखना बहुत आता है। मेंढक का लार्वा, लार्वा को टेडपोल बोलते हैं, और मेंढक का लार्वा जब वयस्क में बदलता है तो उस प्रक्रिया को मेटामॉर्फोसिस कहते हैं, कायांतरण। और कायांतरण में मेंढक के लिए कौन सी जो आ, जो आ, ग्रंथि है वो जिम्मेदार है, कौन सा हार्मोन जिम्मेदार है, तो आप कहेंगे थायरोक्सिन। क्लियर। इसके अलावा ग्रंथियों की जो हार्मोन निकल रहे हैं उनकी कमी होने से, अधिकता होने से बीमारियां हमें होती है। तो कमी को बोलते हैं हाइपोसिक्रेशन, अल्पस्राव, और अधिकता को बोलते हैं हाइपर सिक्रेशन, अतिस्राव। अल्पस्राव, अतिस्राव, इसको कमी अधिकता भी कह सकते हैं। तो ये सुनिएगा दोस्तों, थायरोक्सिन हार्मोन की अगर कमी हो जाए, कमी से बच्चों में क्रिटिनिज्म या जड़ वामनता, क्रिटिनिज्म जड़ वामनता, जड़ वामनता का मतलब क्या होता है, बुद्धि जड़ हो जाती है, और वामन का मतलब बच्चा बोना रह जाता है, हाइट कम रह जाती है और बच्चा बोना, जिसमें बच्चे बोने और मंदबुद्धि हो जाते हैं। थायरोक्सिन हार्मोन की अल्पस्राव अगर वयस्क में हो जाए, एडल्ट में, तो कौन सी बीमारी होती है, मिक्सोडीमा। अयस्क में अगर, अगर वयस्क में कमी हो जाए तो कौन सी बीमारी होगी, मिक्सोडीमा। क्वेश्चन आता है अगर भोजन में आयोडीन की कमी हो जाए, उसकी वजह से थायरोक्सिन हार्मोन की कमी हो जाए तो थायराइड ग्रंथि फूल जाती है, और फूल जाती है तो उसको गल, गलगंड, घेंगा, कंठमाला या गोइटर रोग बोलते हैं। तो थायरोक्सिन हार्मोन की कमी और अधिकता से जो बीमारियां हो रही हैं उनको एक बार के लिए यहाँ पे हमने डिस्कस किया है, ठीक है। ये स्क्रीनशॉट हमारा कैप्चर हो जाएगा। क्लियर। देखना ये थायरोक्सिन हार्मोन के बारे में। क्लियर। अब मैं इसको वापस एक चार्ट पे लूंगा, टेंशन आपको बिल्कुल नहीं लेनी है। देखिएगा चलिए थायराइड ग्रंथि, ये देखिए क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन आता है यहां पे, ध्यान देना। थायरोक्सिन हार्मोन की अधिकता हो जाए तो आंखें जो है वो आई कोटर से बाहर निकल जाती है और इसको नेत्रोत्सेंदी घेंगा, एक्सोप्थैल्मिक गोइटर। एक्सो का मतलब बाहर, ऑप्थैल्मिक का मतलब है आंखें, आंखें बाहर आ जाती हैं। थायराइड ग्रंथि की आत्महत्या, ऑटोइम्यून थायराइडाइटिस है ना, एक एक स्वयं प्रतिरक्षा विकार है जो खुद की इम्यूनिटी के कारण होता है, उसको हाशिमोटो रोग बोलते हैं, ठीक है। और अगला है प्रूमर रोग, जिसमें थायराइड ग्रंथि में गांठें बन जाती हैं अतिस्राव के कारण, है ना। थायराइड थायराइड ग्रंथि से जो हार्मोन निकल रहा है उसकी अधिकता के कारण थायराइड ग्रंथि में क्या बन जाती है, छोटी छोटी गांठें, उनको प्लूमर बोलते हैं। क्लियर हो गई बात। अब सुनना, तो आप थायरोक्सिन की चीजें समझिए, देखो इस तरह से समझिए। थायरोक्सिन, थायरोक्सिन की कमी, अगर कमी हो जाएगी तो जो बच्चे होंगे उसमें कौन सी बीमारी होगी, क्रिटिनिज्म या जड़वामनता। और वयस्क में, वयस्क में कौन सी बीमारी होगी, ये होगी आपके मिक्सोडीमा। तिल क्लियर। थायरोक्सिन की अधिकता हो जाए तो कौन सा घेंगा हो रहा है, नेत्रोत्सेंदी घेंगा, नेत्रोत्सेंदी घेंगा। और अगर थायरोक्सिन की कमी हो रही है, आयोडीन की कमी हो रही है, तो उसके कारण कौन सी बीमारी होती है, घेंगा। क्लियर हो गई बात यहां तक, ठीक, बात समझ में आ गई है, क्लियर। तो थायरोक्सिन की कमी के कारण कौन कौन सी बीमारियां हो रही हैं डिस्कस कर चुके हैं। थायरोक्सिन की अधिकता के कारण कौन सी बीमारी हो रही है डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। ये है जो इंपॉर्टेंट है। चलिए ठीक है, चलिए इसके अलावा ये आपने पढ़ा है थायराइड ग्रंथि की आत्महत्या, ठीक है, auto immune problem, auto immune, thyroid ग्रंथि की ऑटो इम्यून का मतलब है स्वयं प्रतिरक्षा, है ना, तंत्रिका जो प्रतिरक्षा तंत्र का विकार। तो याद रखना ऑटो इम्यून में कमी की वजह से होता है हाशिमोटो, और ऑटो इम्यून बीमारी में थायरोक्सिन हार्मोन की अधिकता जब होगी तो उसके कारण होता है ग्रेव्स रोग, ग्रेव्स, ये भी याद रखना। ऑटो इम्यून का मतलब क्या समझो, ऑटो इम्यून बीमारियां वे होती हैं जो हमारी बॉडी के ही इम्यून सिस्टम के कारण होती हैं। हमारी बॉडी का इम्यून सिस्टम ही जब हाइपर एक्टिव हो जाता है, हमारी बॉडी का इम्यून सिस्टम जब हमें ही नुकसान, भाई प्रतिरक्षा तंत्र का काम क्या है, बाहर से आने वाले रोगजनकों को बॉडी में जाने से रोकना, अपने और पराये में भेद पहचानना। लेकिन प्रतिरक्षा तंत्र की बीमारियां, ऑटो इम्यून बीमारियां वे होती हैं जिनमें हमारी बॉडी, हमारी बॉडी की इम्यूनिटी बॉडी की ही सेल्स को नुकसान पहुंचाने लग जाती है। तो थायराइड ग्रंथि में जो ऑटो इम्यून बीमारियां हैं वो दो प्रकार की होती हैं।
एक तो जिसमें हार्मोन कम हो जाएगा, एक वो जिसमें हार्मोन बढ़ जाएगा। कम हो जाएगा तो उसको हाशिमोटो रोग कहेंगे, अधिकता हो जाएगी तो उसको क्या बोलेंगे, ग्रेव्स रोग कहेंगे, ठीक है। थायरोक्सिन हार्मोन की कमी बच्चे में हो रही है तो क्रिटिनिज्म, जड़वामनता बीमारी हो रही है, वयस्क में हो रही है तो मिक्सोडीमा। आयोडीन की कमी से थायरोक्सिन की कमी हो रही है तो घेंगा, थायराइड ग्रंथि फूल जाएगी, है ना। और अगर थायरोक्सिन हार्मोन की अधिकता हो रही है तो उसको नेत्रोत्सेंदी घेंगा बोलते हैं। अपनी इम्यूनिटी के कारण अगर थायरोक्सिन हार्मोन की कमी हो रही है तो हाशिमोटो बीमारी, और अपनी इम्यूनिटी की वजह से अगर थायरोक्सिन हार्मोन की अधिकता हो रही है तो आपको कौन सी बीमारी जो है यहाँ पे हो जाएगी बेटा, आपको जो है ग्रेव्स नाम की बीमारी हो जाएगी। तो चीजों को बहुत ही क्रिस्टल क्लियर तरीके से आपको पढ़ना है, ठीक है। अच्छा, थायराइड ग्रंथि से एक और हार्मोन निकलता है जिसको लोग डिस्कस नहीं करते हैं। थायराइड ग्रंथि से एक और हार्मोन निकलता है, इसका नाम है TCT hormone, thyrocalcitonin hormone, thyrocalcitonin hormone. ये थायरोकैल्सीटोनिन हार्मोन क्या करता है, ये ब्लड में कैल्शियम व फास्फोरस का लेवल घटाता है। ये ब्लड में कैल्शियम और फास्फोरस के लेवल को कम करता है। जब ब्लड में कैल्शियम का लेवल या फास्फोरस का लेवल ज्यादा हो जाए तो ये उसको कम करने का काम करता है टीसीटी। आगे चल के हम पैराथायराइड ग्रंथि में एक हार्मोन पढ़ेंगे जो टीसीटी के उल्टा काम करेगा, यानी टीसीटी ब्लड में कैल्शियम फास्फोरस के लेवल को घटा रहा है, हम एक ऐसा हार्मोन पढ़ेंगे जो ब्लड में कैल्शियम फास्फोरस के लेवल को क्या करेगा, बढ़ाएगा, ठीक है। तो ये टीसीटी याद रखिएगा, टीसीटी का उल्टा हम पढ़ेंगे आगे चल के, ठीक है। यहां तक कोई दिक्कत मुझे नहीं लगता किसी भी तरह की कोई दिक्कत होगी, ठीक है। चलिएगा अब आगे बात करते हैं। आगे जब आप बात करेंगे बच्चों तो थायराइड के बाद नेक्स्ट जो हमें डिस्कस करना है वो करनी है बेटा पैरा। थायराइड में क्या याद रखना है, थायराइड ग्रंथि थायरोक्सिन हार्मोन निकलता है, टी थ्री टी फोर याद कर पाओ नहीं रख पाओ कोई मेजर बात नहीं है। थायरोक्सिन हार्मोन में आयोडीन होता है, याद रखना। थायरोक्सिन हार्मोन की कमी से बच्चों में क्रिटिनिज्म, वयस्क में मिक्सोडीमा बीमारी होती है। थायरोक्सिन हार्मोन में अगर आयोडीन की कमी से थायरोक्सिन की कमी हो रही है तो घेंगा, थायराइड ग्रंथि फूल जाएगी। थायरोक्सिन हार्मोन की अधिकता हो गई तो आंखें नेत्रगोलक से बाहर आ जाएंगी, इसको बोलते हैं एक्सोप्थैल्मिक गोइटर या नेत्रोत्सेंदी घेंगा। अगर थायराइड ग्रंथि में ऑटोइम्यून प्रॉब्लम हो रही है जिसकी वजह से थायरोक्सिन हार्मोन घट गया है तो उसको बोलते हैं हाशिमोटो बीमारी। और अगर ऑटोइम्यून प्रॉब्लम की वजह से थायराइड ग्रंथि जो है उसका हार्मोन बढ़ जाए तो उसको बोलते हैं ग्रेव्स, ठीक है। ये है चीजें जो आप डिस्कस कर पाएंगे अच्छे तरीके से। अगला जो है दोस्तों पैराथायराइड, कुछ छोटी छोटी ग्रंथियां भी हैं, ये भी डिस्कस हम कर लेंगे, टेंशन आपको नहीं लेनी है, ठीक है। देखो देखो ये छोटी छोटी ग्रंथियां, आपसे पूछा जाए सबसे पहले पैराथायराइड, पैराथायराइड का नाम है परावटु, रेनार्ड ने इसकी खोज करी थी। लाल रंग की ग्रंथि है, प्रत्येक थायराइड लोब में, मैंने आपको बोला था थायराइड के अंदर दो लोब होती है, प्रत्येक थायराइड पाली में दो से लेकर छह तक क्या पाई जाती है, है ना, जो है पैराथायराइड ग्रंथि। इसलिए पैराथायराइड को ग्लैंड विद इन अ ग्लैंड बोलते हैं, ग्लैंड विद इन अ ग्लैंड, यानी ग्रंथि के अंदर ग्रंथि, क्योंकि ये दूसरी ग्रंथि के अंदर सिचुएटेड है, ठीक है, तो इसको ग्रंथि के अंदर ग्रंथि बोलते हैं। पैराथायराइड ग्रंथि से स्रावित होने वाले हार्मोन का नाम पीटीएच या पैराथायराइड हार्मोन है, पीटीएच, पैराथो हार्मोन या पैराथायराइड। देखो पीटीएच हार्मोन क्या करता है, अस्थियों से कैल्शियम निकाल के ब्लड में कैल्शियम फास्फोरस बढ़ाता है। समझ में आई बात? मैंने कहा था आपको टीसीटी, थायरोकैल्सिटोनिन हार्मोन, ये ये लिख रहा देखो, थायराइड ग्रंथि से टीसीटी हार्मोन निकलता है जो पीटीएच के उल्टा काम करता है। टीसीटी का मैंने पढ़ाया था, ब्लड में कैल्शियम फास्फोरस के लेवल को घटाता है। पीटीएच क्या करेगा, ब्लड में कैल्शियम फास्फोरस के लेवल को बढ़ाएगा। बढ़ाएगा कैसे यार, कैल्शियम फास्फोरस बाहर से तो लाएगा नहीं पीटीएच, हमारी बॉडी में एक हड्डियां हैं जहां पे कैल्शियम फास्फोरस खूब सारा होता है। तो पीटीएच क्या करता है, पीटीएच अस्थियों से कैल्शियम व फास्फोरस का प्रवाह कराकर ब्लड में मात्रा बढ़ा देता है। अगर पीटीएच की अधिकता हो गई तो क्या होगा, अगर पीटीएच ज्यादा हो गया तो ये हड्डियों से बहुत ज्यादा कैल्शियम फास्फोरस निकाल देगा, जिससे हड्डियां कमजोर हो जाएंगी। तो अगर पीटीएच की अधिकता हो गई तो दोस्तों अस्थियां विकृत हो जाती हैं, भुरभुरी हो जाती हैं। इस समस्या को ओस्टियोपोरोसिस या अस्थि छिद्रण कहते हैं। अस्थियों में छोटे छोटे छिद्र हो जाएंगे। भाई पीटीएच क्या कर रहा है, हड्डियों में से कैल्शियम फास्फोरस निकाल के ब्लड में मिला रहा है। अगर पीटीएच ज्यादा हो गया तो हड्डियों में से ज्यादा कैल्शियम फास्फोरस निकाल के ब्लड में मिला देगा, तो हड्डियों में कैल्शियम फास्फोरस की क्या हो जाएगी, कमी हो जाएगी। इसी तरह अगर पीटीएच की खुद की मात्रा कम रह गई तो भैया पीटीएच पर्याप्त मात्रा में कैल्शियम फास्फोरस नहीं निकाल पाएगा। और अगर कैल्शियम नहीं निकाल पाए तो बेटा कैल्शियम जो होता है वो मांसपेशियों के, हमारी मसल्स के कॉन्ट्रैक्शन के लिए जरूरी होता है, मसल्स के एक्शन के लिए कैल्शियम जरूरी होता है। तो अगर पर्याप्त मात्रा में पीटीएच नहीं रहा और वो पर्याप्त मात्रा में वहां से नहीं निकाल पाया हड्डियों से कैल्शियम और फास्फोरस, तो आपके मांसपेशियों में क्या होने लगेगी, ऐंठन, और उसको क्या बोलेंगे, टिटेनी। तो आप ये याद रखना कि पीटीएच की कमी से टिटेनी रोग और पीटीएच की अधिकता से ओस्टियोपोरोसिस नाम की बीमारी होती है, ठीक है। साथ ही साथ याद रखना पीटीएच को कॉलिप हार्मोन कहते हैं, कॉलिप नाम के साइंटिस्ट ने इसके ऊपर रिसर्च करी थी। तो पैराथायराइड ग्रंथि is also called as a gland within gland, ग्रंथि के अंदर ग्रंथि, परावटु कहते हैं। थायराइड ग्रंथि के अंदर पाई जाती है, पैराथायराइड हार्मोन निकलता है जो ब्लड में कैल्शियम फास्फोरस का लेवल बढ़ाता है। कहां से बढ़ाएगा, हड्डियों में से निकाल के। अगर पीटीएच ज्यादा हो गया तो हड्डियों में से ज्यादा कैल्शियम फास्फोरस निकाल देगा, जिससे हड्डियां कमजोर हो जाएंगी, उसमें छिद्र हो जाएंगे, भुरभुरी हो जाएंगी, उसको बोलेंगे ओस्टियोपोरोसिस। पोर का मतलब होता है छिद्र, ओस्टियो मतलब हड्डियां, है ना। और अगर पैराथायराइड हार्मोन कम रह गया तो पर्याप्त कैल्शियम नहीं आ पाएगा ब्लड में, जिससे मांसपेशियों को कैल्शियम नहीं मिलेगा और मांसपेशियों में ऐंठन होने लगेगी, उसको बोलेंगे ओस्टियो, सॉरी उसको बोलेंगे टिटेनी, ठीक है। और ये थायराइड ग्रंथि का जो टीसीटी हार्मोन है इसके बारे में तो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं, ठीक है। चल दें, अब बात करेंगे थाइमस ग्रंथि। थाइमस ग्रंथि हार्ट के पास पाई जाती है। थाइमस ग्रंथि एक द्विपालित का मतलब दो लोब है थायराइड, थायराइड ग्रंथि की तरह, ठीक है, जो कि टी फोर लिम्फोसाइट या डब्ल्यूबीसी का प्रशिक्षण केंद्र है। दोस्तों आपसे पूछा जाए थाइमस ग्रंथि जो है वो डब्ल्यूबीसी का क्या कहलाती है, ट्रेनिंग सेंटर। डब्ल्यूबीसी हमारी क्या है, है ना, डब्ल्यूबीसी हमारी जो है हमारी रक्षा कोशिकाएं हैं। तो याद रखना थाइमस ग्रंथि का संबंध किससे है, इम्यूनिटी से संबंध है, क्लियर। इसके अलावा थाइमस ग्रंथि द्वारा जो हार्मोन निकल रहा है उसका नाम क्या है, थाइमोसिन, जो कि क्या कर रहा है, इम्यूनिटी को डेवलप कर रहा है, साथ ही साथ एंटीबॉडी में मदद कर रहा है। इसके अलावा मैं बता देता हूं आपको, जब बच्चा मां के पेट में होता है और जब बच्चा मां के पेट में होता है तब तक उसकी डब्ल्यूबीसी नहीं बनी होती, तब तक उसके इम्यून सिस्टम का, उसके प्रतिरक्षा तंत्र का काम कौन करता है, थाइमस ग्रंथि करती है। यानी जब तक, जब तक बच्चा मां के पेट में है, as a form of embryo है, एम्ब्रियो की फॉर्म में है, तब तक उसकी बॉडी में इम्यून सिस्टम को कौन डेवलप करता है, उसकी बॉडी में जो प्रतिरक्षा तंत्र है उसको कौन डेवलप करता है, आप बोलेंगे साहब थाइमस ग्रंथि। और थाइमस ग्रंथि से जो हार्मोन निकल रहा है उसका नाम आपके सामने क्या है बेटा, थाइमोसिन नाम है, ठीक है, क्लियर। तो एक एक करके बिल्कुल इन ग्रंथियों को हम पढ़ते जा रहे हैं बहुत ही बेसिक तरीके से, क्लियर। और ये सब इसलिए ताकि आप पॉइंट टू पॉइंट चीजों को पढ़े, जो चीज समझ में नहीं आए वो मैं एक्सप्लेन कर ही रहा हूं, ठीक है, क्योंकि biology is completely like a रट्टा, ठीक। इन्हीं चीजों को बोर्ड पे लिख लिख के अगर मैं पढ़ाता तो बहुत समय लग जाता, ठीक है, तो इसलिए टाइम भी बचे, क्वालिटी की चीज भी आपको मिल जाए, ठीक है, और प्रॉपर तरीके से आप चीजों को मैनेज भी कर पाए, क्लियर। अब देखना दोस्तों, अगली हमारे पास जो है, यहां देखेंगे हम, स्क्रीनशॉट हो गया था, ठीक है। अगला जो हम देख रहे हैं वो हम यहां पे देखेंगे आपके सामने। अगली ग्रंथि हमारे सामने है पीनियल। वेरी गुड। ये छोटी छोटी ग्रंथियां हैं, ज्यादा समय आपका नहीं लेंगी, ज्यादा आपको परेशान भी नहीं करेंगी, बहुत बेसिक सा है। देखो पीनियल, पीनियल कहां पाई जाती है? पीनियल के बारे में सबसे पहले तो बता देता हूं, स्मॉलेस्ट ग्लैंड है, शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है। ये फोर ब्रेन में पाई जाती है, ठीक है। 150 मिलीग्राम के लगभग वेट होता है। पीनियल ग्रंथि को शरीर की थर्ड आई, याद रखना, शरीर की क्या बोलते हैं, थर्ड आई, तीसरी आंख। शरीर की बायोलॉजिकल सेक्सुअल क्लॉक, शरीर की लैंगिक जैविक घड़ी बोलते हैं, सेक्सुअल क्लॉक। एक नाम और है इसका, सेरिब्रो Cerebro epiphysis, cerebro epiphysis cerebrum के ऊपर पाई जाती है, ठीक है। हमारा जो प्रमस्तिष्क है उसके ऊपर पाई जाती है या सेरिब्रम के पास पाई जाती है और ऊपर की तरफ पाई जाती है। सेरिब्रम में हमारे अग्र मस्तिष्क में दो ग्रंथियां हैं, पीनियल और पीयूष। तो पीनियल जो है वो ऊपर पाई जाती है, इसका नाम एपिफाइसिस है। पीयूष जो है वो नीचे पाई जाती है, इसलिए उसका नाम पढ़ेंगे हाइपोफाइसिस। सेरिब्रो एपिफाइसिस, एपी मतलब ऊपर, अगला पढ़ेंगे सेरिब्रो हाइपोफाइसिस, हाइपो मतलब नीचे, ठीक है। सेरिब्रो एपिफाइसिस के नाम से जानते हैं। पीनियल ग्रंथि सफेद रंग की ग्रंथि है जिसके द्वारा हार्मोन निकलता है मेलेटोनिन, ये याद रखना दोस्तों। मेलेटोनिन क्या कर रहा है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, हमारे रूटीन को तय करता है, हमारी सेक्सुअल डेवलपमेंट को, हमारे लैंगिक विकास को, साथ ही साथ महिलाओं में मासिक चक्र को नियंत्रित करता है। मासिक चक्र के अलावा यह भी याद रखना, त्वचा के रंग का भी ये निर्धारण करता है, त्वचा के रंग का निर्धारण करता है। क्लियर? तो आपको पूछा जाए पीनियल ग्रंथि हमारे रूटीन को, अब ये पीनियल ग्रंथि हमारे रूटीन को कैसे कंट्रोल कर रही है, सुनना। आप, आपने देखा होगा कि अगर आप डेली एक ही टाइम पे जगते हो, अगर आप डेली एक ही टाइम पर जगते हो तो आपको उस समय जगने के लिए अलार्म लगाने की जरूरत नहीं है। अगर आपने अलार्म लगा भी दिया है तो भी आप बिना अलार्म के जस्ट आपके जगने के टाइम से एक दो मिनट पहले आपकी नींद खुल जाएगी। आप डेली एक फिक्स टाइम पे खाना खाते हो तो उस समय आपको किसी भी तरह का इंडिकेशन जो है ऑटोमेटिकली आने लगेगा कि हाँ खाना खाने का टाइम हो गया है, है ना। आप जट, आप जो है गुटखा तंबाकू कुछ खाते हैं तो आपको ऑटोमेटिकली उसके खाने का इंडक्शन आने लगेगा, खा गुटखा, खा गुटखा, पी चाय, पी चाय। डेली आप किसी को सुबह ग्यारह बजे मैसेज करते हैं, रात को किसी का गुड नाइट आता है, सुबह किसी का गुड मॉर्निंग आता है, तो ऑटोमेटिकली आपकी बॉडी में इंडक्शन आते हैं कि भाई मैसेज कर ले, मैसेज देख ले, मैसेज आया होगा, है ना। ये ये जो आदत है ये कौन देती है, ये पीनियल ग्लैंड। साथ ही साथ हमारे सेक्सुअल डेवलपमेंट को कंट्रोल कर रही है, महिलाओं में मेंस्ट्रुअल साइकिल, मासिक चक्र को नियंत्रित कर रही है, साथ ही साथ हमारे त्वचा के रंग को भी नियंत्रित करती है। अब ध्यान से देना, मेलेटोनिन हार्मोन की मात्रा, ये याद रखना, मेलेटोनिन हार्मोन की मात्रा तेज प्रकाश में घट जाती है और अंधकार में बढ़ जाती है, ठीक है। मेलेटोनिन की कम मात्रा होने पर लैंगिक विकास जल्दी हो जाता है, इसीलिए जो जन्म से अंधे बच्चे हैं, अब जो जन्म से अंधे बच्चे हैं उनकी, उनमें प्रकाश की मात्रा आंखों में कम पहुंच रही है, ठीक है। प्रकाश की मात्रा आंखों के अंदर क्या हो रही है, कम पहुंच रही है, तो अंधकार में मेलेटोनिन की मात्रा, अरे समझो अंधे बच्चे, अंधे बच्चे तो अंधे बच्चों की आंख में क्या पहुंच रहा है, प्रकाश कम, प्रकाश कम पहुंच रहा है तो मेलेटोनिन ज्यादा, और मेलेटोनिन अगर ज्यादा है, ठीक है, one second one second one second one second, उल्टा हो गया, क्या है हमारे सामने? मेलेटोनिन हार्मोन की मात्रा तेज प्रकाश में क्या हो जाती है, घट जाती है, और अंधकार में क्या हो जाती है, बढ़ जाती है मेलेटोनिन हार्मोन की मात्रा। अगला है मेलेटोनिन की कम मात्रा होने पर लैंगिक विकास जो है वो जल्दी हो जाता है, इसलिए जन्म से अंधे बच्चों में प्रकाश की मात्रा आंखों में कम पहुंचने के कारण मेलेटोनिन, ये थोड़ा सा ये लाइन है जो है इसको मैं वापस क्रॉस वेरीफाई करूंगा अभी, क्योंकि ये लाइन नोट्स में मुझे क्या लग रही है, गड़बड़ लग रही है, ठीक है, इसको अभी एक्सप्लेन करेंगे। क्लियर? आप ये याद रखना, मेलेटोनिन हार्मोन की मात्रा तेज प्रकाश में क्या हो रही है, तेज प्रकाश में घट रही है और कम प्रकाश में बढ़ रही है, ठीक है। चलो अब देखना, पहले कुछ चीजें और एक्सप्लेन कर देता हूं मैं आपको कि आपके बढ़ती उम्र के साथ, बढ़ती उम्र के साथ जो पीनियल ग्लैंड है वो क्या होने लग जाती है, कमजोर, और तब इसे, तब इसे सैंड ऑफ ब्रेन कहते हैं, सैंड ऑफ ब्रेन, तब इसे मस्तिष्क की रेत कहते हैं। जिस प्रकार से रेत का कोई काम नहीं रह जाता, जिस प्रकार से रेत का कोई काम नहीं रह जाता, उसी प्रकार से पीनियल ग्रंथि का भी एक उम्र के बाद लगभग 40-50, क्योंकि 40-50 की उम्र तक देखिए हमारा रूटीन सेट हो जाता है, लैंगिक विकास हो चुका होता है, महिला में मासिक चक्र भी समाप्त हो चुका होता है, हमारी त्वचा का रंग भी फिक्स हो चुका होता है, तो बढ़ती उम्र के साथ पीनियल ग्रंथि क्या हो जाती है, डीएक्टिवेट हो जाती है। साथ ही साथ मैं बता देता हूं आपको कि पीनियल, पीनियल ग्रंथि जो है, पीनियल ग्लैंड के कारण हमें एक सिंड्रोम आता है जिसको बोलते हैं विड्रॉल सिंड्रोम। अब ये विड्रॉल सिंड्रोम क्या है दोस्तों, जब हम अपनी कोई आदत छोड़ते हैं, जब अपनी कोई लत छोड़ते हैं, आपने देखा होगा कई लोग जो होते हैं गुटखा तंबाकू खाते हैं, कई लोग जो होते हैं जो चाय छोड़ रहे हैं, किसी से बात करना छोड़ रहे हो, है ना, कोई भी आप अपनी आदत छोड़ रहे हो, तो आदत छोड़ने पर कुछ दिन तक हमें उस आदत को छोड़ने की वजह से विड्रॉल सिंड्रोम, विड्रॉल सिंड्रोम मतलब समझिए, क्योंकि आपके ब्लड में, आपकी बॉडी में उन केमिकल्स की मात्रा फिक्स हो चुकी है, आपके ब्रेन में उन चीजों के जो इंडिकेशन है वो फिक्स हो चुके हैं। तो जब आप उन चीजों को छोड़ते हैं तो जो पीनियल ग्लैंड है उसका तो काम है आपको रूटीन के हिसाब से मैसेज देना, तो पीनियल ग्लैंड आपको रूटीन के हिसाब से बार-बार मैसेज छोड़ती है और वो मैसेज जो है वो जब आपको परेशान करते हैं, इसकी वजह से आपको चिड़चिड़ापन, गुस्सा, तनाव, एंग्जाइटी, है ना, ये सब कुछ आपको जो है फील होता है, ठीक है। पीनियल ग्लैंड, पीनियल ग्रंथि शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है, बॉडी की तीसरी आंख कहलाती है क्योंकि बॉडी की पूरी दिनचर्या को याद रखती है, शरीर की बायोलॉजिकल सेक्सुअल क्लॉक है, ठीक है। इसको सार्केडियन क्लॉक भी बोलते हैं, हमारी बॉडी का जो सार्केडियन रिदम है उसको ये मैनेज करती है, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें, सेरिब्रो एपिफाइसिस भी कहा जाता है, मेलेटोनिन हार्मोन निकल रहा है, मेलेटोनिन हार्मोन की मात्रा तेज प्रकाश में क्या हो रही है, घट रही है, और अंधकार में क्या हो रही है, बढ़ रही है, ठीक है। क्लियर हुई बात यहां तक? तो ये एक बार याद रखना। अब हम आगे बात करते हैं बेटा, आगे हमारे पास अग्नाशय ग्रंथि, देखिए छोटी छोटी ग्रंथियां हैं ये, कुछ ग्रंथियां आप बड़ी भी पढ़ेंगे। अग्नाशय ग्रंथि, दोस्तों अग्नाशय ग्रंथि को पैंक्रियाज बोलते हैं, पक्वाशय भी बोलते हैं। अग्नाशय ग्रंथि पत्ती के आकार की, लीफलेट के आकार की मिश्रित ग्रंथि है, बिल्कुल ठीक है। मिश्रित ग्रंथि के दो भाग होते हैं, बहिस्रावी भाग और अंतःस्रावी भाग। अग्नाशय ग्रंथि का जो बहिस्रावी भाग है, एक्सोक्राइन जो पार्ट है, उससे डाइजेशन, पाचन तंत्र में एंजाइम निकलते हैं, डाइजेस्टिव एंजाइम्स निकलते हैं, पाचक एंजाइम निकलते हैं, ट्रिप्सिन आपने पढ़ा होगा। तो अग्नाशय ग्रंथि के बहिस्रावी भाग से पाचक एंजाइम निकलते हैं और अग्नाशय ग्रंथि का जो अंतःस्रावी भाग है उसको आइसलेट्स ऑफ लैंगरहैंस बोला जाता है। आइसलेट्स ऑफ लैंगरहैंस है ना, लैंगरहैंस की दीपिका, ठीक है। लैंगरहैंस की दीपिका में तीन प्रकार की कोशिकाएं हैं, अल्फा, बीटा, गामा नहीं डेल्टा, ये याद रखना। लैंगरहैंस की दीपिका में तीन प्रकार की कोशिकाएं हैं, अल्फा कोशिका, बीटा कोशिका, डेल्टा। अल्फा कोशिका से ग्लूकागोन हार्मोन निकलता है, ग्लूकागोन हार्मोन ब्लड में ग्लूकोज का लेवल बढ़ाता है, ठीक है। अगला है बीटा के, बीटा जो है, बीटा से हार्मोन इंसुलिन निकलता है, बहुत आता है पेपर में इंसुलिन, है ना। इंसुलिन हार्मोन क्या कर रहा है, ब्लड में ग्लूकोज के लेवल को घटाता है। और तीसरा डेल्टा कोशिकाओं से सोमेटोस्टेटिन निकलता है, जो भोजन के स्वांगीकरण, मतलब भोजन को बॉडी के ऑर्गन्स तक पहुंचाना। भोजन जब पचेगा, पचने के बाद वो जो एनर्जी और वो जो मिनरल्स हैं जो भोजन से मिले हैं उनको बॉडी के ऑर्गन्स तक पहुंचाना स्वांगीकरण कहलाता है। स्वांगीकरण को बोलते हैं एसिमिलेशन। तो याद रखना ग्लूकागोन क्या करता है, ग्लूकोज बढ़ाता है, और जो इंसुलिन है वो ग्लूकोज घटाता है। तो ग्लूकागोन को हाइपरग्लाइसेमिक, हाइपर का मतलब बढ़ाना, ग्लाइसेमिक का मतलब ग्लूकोज, और इंसुलिन को हाइपोग्लाइसेमिक हार्मोन कहते हैं। क्लियर? याद रखना इंसुलिन हार्मोन की खोज बेंटिंग और बेस्ट ने 1921 में की। सेंगर ने इसकी संरचना का पता लगाया, इसमें प्रोटीन का पता लगाया, इंसुलिन हार्मोन प्रोटीन हार्मोन है। इंसुलिन हार्मोन की जब कमी होती है तो रुधिर में ग्लूकोज का लेवल क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, और ब्लड में ग्लूकोज का लेवल बढ़ जाता है, आपको आप मधुमेह, डायबिटीज मेलिटस, है ना। डायबिटीज आप दो टाइप का पढ़ेंगे, डायबिटीज मेलिटस और डायबिटीज इंसिपिडस। तो डायबिटीज मेलिटस जो आपका है, मधुमेह, शुगर की बीमारी, वो किसके कारण होती है, है ना, वो आपके मधुमेह के कारण होती है। इंसुलिन हार्मोन की अगर अधिकता हो जाए, कमी से तो क्या हो जाएगा, ग्लूकोज का लेवल बढ़ रहा है। अगर इंसुलिन हार्मोन की अधिकता हो जाए तो हाइपोग्लाइसीमिया हो जाएगा, यानी ग्लूकोज घट जाएगा। अरे भाई हाइपोग्लाइसेमिक हार्मोन है इंसुलिन, ग्लूकोज को घटा रहा है, ठीक है। तो इंसुलिन की कमी से क्या हो रहा है, मधुमेह। तो मधुमेह एक प्रकार का क्या है, हाइपरग्लाइसीमिया है। हाइपरग्लाइसीमिया का मतलब क्या है, ग्लूकोज का लेवल बढ़ रहा है। तो मधुमेह एक प्रकार का हाइपरग्लाइसीमिया है जो इंसुलिन की कमी से हो रहा है, है ना। और अगर इंसुलिन की मात्रा ज्यादा हो गई तो क्या हो जाएगा, है ना, जो है आपके घट जाएगा लेवल किसका, आपके जो है ग्लूकोज का लेवल घट जाएगा, उसको हाइपोग्लाइसीमिया कहेंगे। आगे हमारे पास अगली ग्रंथि जो है वो कौन सी ग्रंथि है बेटा, तो ये याद रखना है, अग्नाशय ग्रंथि के जो अंतःस्रावी भाग को लैंगरहैंस की दीपिका कहते हैं, जिसमें तीन प्रकार की कोशिकाएं हैं, अल्फा, बीटा और डेल्टा। अल्फा सेल से ग्लूकागोन जो ग्लूकोज बढ़ा रहा है, ग्लूकोज बढ़ाने वाला क्या कहलाएगा, हाइपरग्लाइसेमिक। बीटा सेल से इंसुलिन जो ग्लूकोज घटा रहा है उसको बोलेंगे हाइपोग्लाइसेमिक। डेल्टा सेल से सोमेटोस्टेटिन हार्मोन निकल रहा है जो भोजन के एसिमिलेशन यानी स्वांगीकरण में मदद कर रहा है। ठीक है, इंसुलिन हार्मोन की खोज किसने की, स्ट्रक्चर किसने पता लगा ये बता दिया, और इंसुलिन हार्मोन की कमी अधिकता से कौन सी बीमारी हो रही है उसका भी बता दिया। अब देखो, अब हमारे सामने नेक्स्ट जो हमारे सामने नेक्स्ट जो ग्रंथि है वो कौन सी है, एड्रीनल। मेजर मेजर ग्रंथियां जो हैं यहां पे आएंगे, एड्रीनल। देखो बेटा, एड्रीनल ग्रंथि किडनी के ऊपर पाई जा रही है। एड्रीनल ग्रंथि को फोर एस ग्रंथि कहते हैं। क्या बोलते हैं, फोर एस, क्योंकि एस से शुरू होने वाली चार चीजों को कंट्रोल करती है, शुगर, साल्ट, सेक्सुअल कैरेक्टर्स और स्ट्रेस, यानी तनाव पे नियंत्रण करती है, बॉडी के शुगर बैलेंस को मैनेज करती है, लवण संतुलन को मैनेज करती है और सेक्सुअल कैरेक्टर्स को मैनेज करती है। अब सुनना, आप देखो पीयूष जो आपके एड्रिनल ग्रंथि के चार भाग हैं, ध्यान रख, दो भाग हैं, याद रखना। एड्रिनल ग्रंथि का ये तीनों जो नियंत्रित होते हैं ये कॉर्टेक्स भाग द्वारा नियंत्रित होते हैं। एड्रिनल ग्रंथि के कॉर्टेक्स भाग द्वारा शुगर, साल्ट और सेक्सुअल डेवलपमेंट का निर्धारण होता है, और एड्रिनल ग्रंथि के मेडुला भाग द्वारा स्ट्रेस का नियंत्रण होता है। तो एड्रिनल ग्रंथि के कितने भाग हो गए, दो, कॉर्टेक्स और मेडुला। शुगर का नियंत्रण करने वाले हार्मोन कहलाते हैं ग्लूकोकॉर्टिकॉइड। ग्लूको का मतलब है ग्लूकोज, कॉर्टिको का मतलब है कॉर्टेक्स और एड का मतलब है एड्रिनल। तो ग्लूकोकॉर्टिकॉइड हार्मोन, एड का मतलब एड्रिनल, कॉर्टिको का मतलब कॉर्टेक्स और ग्लूको का मतलब ग्लूकोज को बैलेंस करते हैं। लवण संतुलन करने वाले लवण होते हैं मिनरल, तो मिनरेलोकॉर्टिकॉइड हार्मोन, मिनरेलोकॉर्टिकॉइड हार्मोन ये मिनरल का संतुलन करते हैं। सेक्सुअल कैरेक्टर्स, हमारे जननांगों को इंग्लिश में गोनेड बोलते हैं, तो गोनेडोकॉर्टिकॉइड हार्मोन किसका संतुलन करेंगे, हमारे सेक्सुअल कैरेक्टर्स का। और तनाव का नियंत्रण करने के लिए हमारे पास दो हार्मोन है, एड्रीनलिन और नॉर एड्रीनलिन। एड्रीनलिन, नॉर एड्रीनलिन, ये मेजरली चार ग्रुप हैं हार्मोन्स के, याद रखना। एड्रिनल ग्रंथि को फोर एस ग्रंथि कहते हैं क्योंकि ये हमारी बॉडी के एस से स्टार्ट होने वाले चार कैरेक्टर्स को निर्धारित करती है। शुगर, शुगर मतलब आपके मेन शुगर हमारी बॉडी की ब्लड शुगर क्या है, ग्लूकोज। तो ग्लूकोकॉर्टिकॉइड हार्मोन ग्लूकोज को बैलेंस करेंगे, मिनरेलोकॉर्टिकॉइड हार्मोन लवणों को, मिनरल्स को बैलेंस करेंगे, गोनेडोकॉर्टिकॉइड हार्मोन हमारे लैंगिक लक्षणों को बैलेंस करेंगे और एड्रीनलिन, नॉर एड्रीनलिन हमारे स्ट्रेस को मैनेज करेंगे। ठीक है, ये देखिए एड्रिनल ग्रंथि के दो भाग है, कॉर्टेक्स और मेडुला। कॉर्टेक्स भाग से तीन प्रकार के हार्मोन निकलते हैं, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड शर्करा संतुलक, मिनरेलोकॉर्टिकॉइड लवण संतुलक और लिंगी हार्मोन या गोनेडोकॉर्टिकॉइड हार्मोन। अब सुनना, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड के अंदर बात करें तो इसमें अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी प्रमुख हार्मोन का नाम है कार्टिसोल। ये कार्टिसोल हार्मोन एक प्रकार का ग्लूकोकॉर्टिकॉइड हार्मोन है जो बॉडी में शुगर के बैलेंस को कंट्रोल करता है। मिनरलोकॉर्टिकॉइड में हमारे पास एग्जांपल है एल्डोस्टेरोन हार्मोन, है ना, ये बॉडी में सोडियम, पोटेशियम, जल और लवणों की मात्रा को नियंत्रित कर रहा है। लिंगी हार्मोन में एस्ट्रोजन, प्रोजेस्ट्रोन, टेस्टोस्टेरोन। क्वेश्चन आता है कि जनन ग्रंथियों के अलावा, है ना, वृषण और अंडाशय, ओवरी और टेस्टिस के अलावा वो ग्रंथि बताइए जिससे सेक्सुअल हार्मोन्स निकलते हैं, तो आपका सीधा उत्तर जाएगा किसके पास बेटा, एड्रिनल के पास। क्लियर? तो एड्रिनल ग्रंथि के द्वारा ये तीन हार्मोन कहां से निकल रहे हैं, कॉर्टेक्स से निकल रहे हैं बेटा। कहां से निकल रहे हैं, कॉर्टेक्स। ठीक है, मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका तीनों हार्मोन की बात। नेक्स्ट, अब हमारे सामने आ गया एड्रेनलिन हार्मोन। एड्रेनलिन हार्मोन को एपिनेफ्रिन भी बोलते हैं, सुनना। एड्रेनलिन हार्मोन, ये हार्मोन जो है तनाव कंट्रोलर है, स्ट्रेस कंट्रोलर, संकट मोचक कहा जाता है, करो या मरो हार्मोन कहा जाता है, three F fear fight flight hormone कहा जाता है, लड़ो उड़ो हार्मोन कहते हैं। ये हार्मोन क्या करता है, चिंता, डर या तनाव के समय आपको क्या ले आएगा, पसीने लाएगा, हार्ट बीट बढ़ा देगा, ब्लड प्रेशर बढ़ा देगा, है ना, हार्ट बीट को क्या कर देगा, इंक्रीज कर देगा, ठीक है, ब्लड प्रेशर क्या कर देगा, बढ़ा देगा, रोंगटे खड़े कर देगा, ठीक है, आंखों की पुतलियां फैला देगा। तो ये हार्मोन वो है जो डर के इफेक्ट को मैनेज करता है। जब आप डर या स्ट्रेस में होते हैं तो सीधा इफेक्ट ब्रेन पर नहीं जाए, उसलिए उसको क्या करता है, मैनेज करता है और उसको बॉडी के ऑर्गन्स पे फैला देता है। ठीक है, क्लियर हो गई बात यहां तक। अगला जो हम पढ़ रहे हैं कि, कि जो एड्रेनलिन, एक यहां पे लिखा हुआ है एड्रेनलिन एक स्टेरॉइड हार्मोन है, तो ये ठीक नहीं है, इसको मैं करेक्ट करवा रहा हूं। ठीक है, इसको मैं करेक्ट करवा रहा हूं। एड्रेनलिन जो है वो हमारा एक अमीनो एसिड से बनने वाला हार्मोन है। ठीक है, क्लियर। क्या पढ़ेंगे इसको, ये करेक्ट, इसको काटेंगे, है ना, ये करेक्ट कर लीजिएगा। किससे बना है, टायरोसिन अमीनो एसिड से बना हार्मोन है, टायरोसिन अमीनो एसिड से बना हार्मोन है। ठीक है, एड्रेनलिन किससे बना हुआ हार्मोन है, टायरोसिन अमीनो एसिड से बना हुआ हार्मोन है। ठीक है, तो ये याद रखिएगा एड्रेनलिन के बारे में। इसी के साथ हम नया नाम पढ़ेंगे नॉर एड्रेनलिन या नॉर एपिनेफ्रिन। ये नॉर एड्रेनलिन जो है एड्रेनलिन की हेल्प करता है। ठीक है, नॉर एड्रेनलिन क्या करता है, एड्रेनलिन की हेल्प करता है, एड्रेनलिन की मदद करता है। तो एड्रेनलिन, नॉर एड्रेनलिन दोनों मेडुला से निकलते हैं। ठीक है, यहां पर इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा भाई।
ठीक है, चलिए आगे हम बात करते हैं। ये नॉर एड्रेनलिन की बात रही, देखिए चलिए एक ही क्लास में हम लोग पूरे एंडोक्राइन सिस्टम को आज सल्टा देंगे, ठीक है, या हो सकता है एक सेशन हम और ले लें, ठीक है। खिलाड़ियों के लिए एड्रेनलिन यूज करना ठीक नहीं है। हिटलर अपने सैनिकों को एड्रेनलिन के इंजेक्शन लगवाया करता था, इससे क्या होता है, डर से मुक्ति मिल जाती है, ठीक है, हम जो है एक्स्ट्रा एफर्ट्स लगा पाते हैं। नॉर एड्रेनलिन एड्रेनलिन के द्वारा नियंत्रित होने वाली क्रियाओं को प्रेरित करता है। अब सुनना, ये क्वेश्चंस आते हैं। एडिसन रोग, एड्रिनल हार्मोनों की कमी के कारण कौन सी बीमारी हो जाती है? एडिसन बीमारी। कौन सा रोग, एल्डोस्टेरोन हार्मोन की अधिकता के कारण कौन सी बीमारी होती है? और कुशिंग सिंड्रोम, कार्टिसोल की अधिकता के कारण कुशिंग सिंड्रोम होता है, ठीक है। तो एक तरीके से देखा जाए ये सिंड्रोम की बात है, कुछ जो आपका पूछा जाए, चीजें ध्यान से देखना। कौन सी बीमारी, जो एल्डोस्टेरोन हार्मोन है उसकी अधिकता के कारण कौन से नाम की बीमारी होती है? कार्टिसोल की अधिकता के कारण कुशिंग बीमारी होती है, कुशिंग सिंड्रोम, है ना। और कुशिंग रोग की बात करते हैं, सिंड्रोम और रोग में कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है, syndrome is a group of symptoms, है ना। लेकिन कई जगह लिखा हुआ है तो यहां पे भी लिखवा दी मैंने। एसीटीएच, ये पीयूष ग्रंथि में हार्मोन पड़ेंगे। देखिए पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहते हैं। मास्टर ग्रंथि क्या करती है, सभी ग्रंथियों पर कंट्रोल बनाती है। तो पीयूष ग्रंथि एड्रिनल ग्रंथि पे भी क्या बनाएगी, कंट्रोल बनाएगी। तो एड्रिनल ग्रंथि के कॉर्टेक्स भाग पर पीयूष ग्रंथि जब कंट्रोल करती है तो किस हार्मोन की मदद से करती है, एसीटीएच। समझो, एल्डोस्टेरोन और कार्टिसोल हार्मोन तो डायरेक्ट पीयूष ग्रंथि से निकलते हैं। एल्डोस्टेरोन की कमी हो गई कौन सी बीमारी, कॉर्टिसोल की कमी हो गई कुशिंग बीमारी। लेकिन अगर एसीटीएच हार्मोन ही कम मात्रा में मिल रहा है, एसीटीएच यानी एड्रिनल कॉर्टिकोट्रोपिक हार्मोन, ये हार्मोन कहां से निकल रहा है, ये हार्मोन पीयूष ग्रंथि से निकल रहा है। तो अगर पीयूष ग्रंथि से निकलने वाले इस हार्मोन की कमी हो गई तो कुशिंग बीमारी हो जाती है, है ना। सिंड्रोम वर्ड हटा के डिजीज काम में लेने लग जाते हैं। जो सेक्सुअल हार्मोन है उसकी अधिकता से एड्रिनल विरिलिज्म बीमारी हो जाती है, जिससे महिलाओं में दाढ़ी मूछ आने की समस्या हो जाती है, है ना। और लिंगी हार्मोनों की अधिकता से आइनी कैस्ट्रीमिया रोग हो जाता है। आइनी केमिस्ट्रिया, आइनी केमिस्ट्रिया का मतलब है आभासी उभयलिंगता। आभासी उभयलिंगता का मतलब है पुरुषों में महिलाओं के लक्षण, महिलाओं में पुरुषों के लक्षण, ठीक है। तो एक तरीके से क्या होता है, होते वो जेनेटिकली पुरुष और महिला ही हैं, पुरुष है तो पुरुष ही है जेनेटिकली, महिला है तो महिला ही है, लेकिन उनमें आभासी रूप से ऐसा दिखने लग जाता है कि इसमें दोनों लिंग हैं, किन्नर दिखने लग जाते हैं, जबकि वो होते नहीं है। क्लियर। तो आइनी केमिस्ट्रिया का मतलब है पुरुषों में महिलाओं के लक्षण, महिलाओं में पुरुषों के लक्षण, पुरुषों में स्तन ग्रंथियां, महिलाओं में आपके पुरुषों के लक्षण, पुरुषों के जननांग। ईडीमा रोग मिनरलोकॉर्टिकॉइड हार्मोन की अधिकता से होता है, जिसमें शरीर जगह जगह से फूल जाता है, है ना। तो ईडीमा एक तरह की सूजन की प्रॉब्लम है जो मिनरल बैलेंस के कारण होती है। क्लियर। तो ये याद रखना है कि भैया एल्डोस्टेरोन हार्मोन की कमी हो जाए तो आपको कौन सी बीमारी हो जाएगी, कॉर्टिसोल हार्मोन की कमी हो जाए कुशिंग सिंड्रोम हो जाएगा। कुशिंग रोग के लिए आप एसीटीएच याद रखोगे, एड्रिनल कॉर्टिकोट्रोपिक हार्मोन जो पीयूष ग्रंथि से निकल रहा है और एड्रिनल कॉर्टेक्स भाग को कंट्रोल कर रहा है, इस हार्मोन की कमी से कुशिंग रोग हो जाता है। सेक्सुअल हार्मोन्स की अधिकता से महिलाओं में दाढ़ी मूछ आ जाती है, उसको बोलते हैं एड्रिनल विरिलिज्म।
इसके अलावा पुरुषों में महिलाओं के, महिलाओं में पुरुषों के लक्षण आ जाते हैं, इसको बोलते हैं आयनी केमिस्ट्रिया, ठीक है। और उसके बाद इडीमा रोग की बात भी हमने साथ में साथ कर ली है, ठीक है। क्लियर हो गई बात यहां तक। चलिएगा पीनियल, देखिए पीनियल ग्रंथि से कौन सा हार्मोन निकल रहा है? मेलेटोनिन, ठीक है। मेलेटोनिन किस किस चीज को कंट्रोल कर रहा है? बॉडी टेम्परेचर को कंट्रोल कर रहा है। मेलेटोनिन हमारे रूटीन को कंट्रोल कर रहा है, दिनचर्या को। मेलेटोनिन हमारी त्वचा के रंग का नियंत्रण कर रहा है। मेलेटोनिन जो है महिलाओं में मासिक चक्र, मेंस्ट्रुअल साइकिल का नियंत्रण कर रहा है, ठीक है। जो है लैंगिक विकास का, सेक्सुअल डेवलपमेंट जिसको बोलते हैं प्यूबर्टी का नियंत्रण कर रहा है। अब सुनना, देखो ये हमने पढ़ा था कि अंधेरे में, अंधेरे या नाइट के समय पर मेलेटोनिन की मात्रा बढ़ जाती है, मेलेटोनिन का उत्पादन बढ़ जाता है, और डे टाइम या लाइट के एक्सपोजर में मेलेटोनिन का उत्पादन घट जाता है, ठीक है। मेलेटोनिन का अच्छी स्लीप से भी कनेक्शन है, डायरेक्ट तो नहीं, इनडायरेक्ट कनेक्शन है, यानी मेलेटोनिन का उत्पादन रात को क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, तो अच्छी नींद आती है, ठीक है। नींद के लिए ये स्टिमुलेट करता है, क्लियर। मेलेटोनिन हार्मोन सेरोटोनिन से व्युत्पन्न होता है, सेरोटोनिन से व्युत्पन्न है, सेरोटोनिन से डिराइव्ड है। सेरोटोनिन क्या है? हमारी बॉडी का एक हैप्पीनेस हार्मोन है, फील गुड हार्मोन है। तो मेलेटोनिन की उत्पत्ति किससे हुई है? सेरोटोनिन से हुई है, क्लियर। अंधेरे में इसका उत्पादन बढ़ जाता है, ठीक है, और दिन के प्रकाश में इसका उत्पादन घट जाता है, क्लियर। अच्छा, मेलेटोनिन, मेलेटोनिन कम होता है तो लैंगिक विकास जल्दी होता है, ये लैंगिक विकास के साथ कनेक्शन है, लैंगिक विकास जल्दी। और मेलेटोनिन की मात्रा अगर ज्यादा है तो लैंगिक विकास लेट आता है, यानी प्यूबर्टी लेट आती है, ये लैंगिक विकास के साथ कनेक्शन है, ठीक है। अब जो अंधे बच्चे होते हैं, जो बाई बर्थ अंधे बच्चे होते हैं, जो अंधे बच्चे होते हैं उनमें मेलेटोनिन की मात्रा क्या होती है? कम होती है। जो अंधे बच्चे होते हैं उनमें मेलेटोनिन का सिक्रेशन ही कम होता है, ठीक है। मेलेटोनिन की मात्रा क्या हो जाती है? कम हो जाती है। मेलेटोनिन की मात्रा कम हो जाती है, इस वजह से इनमें अर्ली प्यूबर्टी, इनमें लैंगिक विकास जल्दी आ जाता है, क्लियर। ये कंसेप्ट हमारा अभी क्लियर हुआ, पहले हम थोड़ा सा कंफ्यूज हो गए थे, ठीक है। तो ये याद रखिए, अंधेरे में ये डेली, ये उनके साथ है जिनकी, जिनका रूटीन डेली चौबीस घंटे का है ना, आंख वाले हैं, प्रॉपर सारा सिस्टम है, ठीक है। तो अंधेरे में जनरली नाइट में मेलेटोनिन सिक्रेशन बढ़ जाता है, डे टाइम में सिक्रेशन घट जाता है, तो डे नाइट में इन्फ्लक्स होता रहता है, मतलब इसमें क्या फ्लक्चुएशन चलते रहते हैं। फ्लक्चुएशन का मतलब है विचलन चलते रहते हैं, दिन के समय घट जाएगा, रात में बढ़ जाएगा उत्पादन, ठीक है।
अच्छा मेलेटोनिन जो उत्पादित हो रहा है वो नाइट को आपको एक अच्छी स्लीप के लिए मोटिवेट करता है। मेलेटोनिन कम अगर है, बॉडी के अंदर ही मेलेटोनिन कम है, बचपन से ही कम चल रहा है, तो लैंगिक विकास जल्दी होता है। मेलेटोनिन ज्यादा है, लैंगिक विकास लेट होता है। जो बाई बर्थ अंधे बच्चे हैं उनमें मेलेटोनिन जो है वो कम होता है, बाई बर्थ ही कम होता है, तो ऐसे बच्चों में प्यूबर्टी क्या आ जाती है, जल्दी आ जाती है। तो एक डाउट था हमारा, है ना, इसको यहाँ पे हमने कंप्लीट किया, ठीक है। अब बढ़ेंगे आगे दोस्तों, अब हमें पढ़ना है पीयूष ग्रंथि। मैंने कल एड्रिनल पढ़ाई थी आपको, एड्रिनल अपने आप में मेजर है पढ़ने की दृष्टि से, पीयूष ग्रंथि भी मेजर है। पीयूष ग्रंथि अग्र मस्तिष्क में पाई जाती है। सुनना, पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि बोलते हैं, अग्र मस्तिष्क में पाई जाती है। पीयूष ग्रंथि को सेरिब्रो हाइपोफाइसिस, पीनियल ग्रंथि को एपीफाइसिस कहा था, इसको सेरिब्रो हाइपोफाइसिस कहेंगे, मास्टर ग्रंथि कहेंगे। मास्टर क्यों कहते हैं? क्योंकि पूरी बॉडी पर क्या करती है, पूरी बॉडी की ग्रंथियों पर कंट्रोल मैनेज करती है, ठीक है। अगला, पीयूष ग्रंथि के प्रमुख भाग तीन हैं, ठीक है, लेकिन मानव में दो ही भाग प्रमुख रूप से पाए जाते हैं। एक है अग्र पीयूष। अग्र पीयूष, अग्र पीयूष में अनेक हार्मोन पाए जाते हैं। अब पीयूष ग्रंथि क्योंकि सभी ग्रंथियों पर कंट्रोल कर रही है, ग्रंथियों पर कंट्रोल किसके द्वारा करेगी? हार्मोन्स के द्वारा। तो सबसे पहला हार्मोन है सोमेटो सोमेटोट्रोपिन, इसको एसटीएच ग्रोथ हार्मोन या वृद्धि हार्मोन कहते हैं। ये किसको कंट्रोल करेगा? बॉडी की वृद्धि को, है ना, बॉडी की ग्रोथ को प्रभावित करता है। वृद्धि हार्मोन की अगर अधिकता हो जाए तो बच्चों में अतिकायता, जाइजेंटिज्म या विशाल कायता बीमारी हो जाती है। मतलब बच्चे क्या हो जाते हैं? अतिकाय, बहुत ज्यादा विशाल। और वयस्कों में कौन सी बीमारी होती है? एक्रोमेगेली, ठीक है। डायरेक्ट पूछा जाता है कि भाई वृद्धि हार्मोन जीएच ग्रोथ हार्मोन की अधिकता से जो वयस्क हैं उनमें कौन सी बीमारी होती है? एक्रोमेगेली। वृद्धि हार्मोन की कमी रह जाए तो कौन सी बीमारी हो जाती है? ड्वार्फिज्म। ड्वार्फिज्म का मतलब है बौनेपन की जो समस्या है वो वृद्धि हार्मोन की किससे हो रही है? कमी से हो रही है, ठीक है। वृद्धि हार्मोन कम रह जाएगा तो बौनेपन की समस्या देखने को मिलेगी। वृद्धि हार्मोन ज्यादा हो जाएगा तो बहुत ज्यादा हाइट एंड बॉडी का जो डेवलपमेंट है वो बहुत ज्यादा हो जाएगा, ठीक है। क्लियर रहेगी बात यहां तक? चलिएगा, कोई समस्या? ठीक, यहां तक कोई प्रॉब्लम? मैं जहां तक मानता हूं किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। चलिए, अच्छा, ये जो आप अग्र पीयूष पढ़ रहे हैं इसका नाम है एडिनो हाइपोफाइसिस। एडिनो हाइपोफाइसिस, अग्र पीयूष का नाम है एडिनो हाइपोफाइसिस, पश्च पीयूष का नाम पढ़ेंगे न्यूरो हाइपोफाइसिस, ठीक है, पूछ लिया जाता है। पीयूष ग्रंथि का नाम है सेरिब्रो हाइपोफाइसिस, इसमें अग्र पीयूष का नाम है एडिनो और पश्च पीयूष का नाम है जो है न्यूरो हाइपोफाइसिस, ठीक है।
अग्र पीयूष पूरी बॉडी के हार्मोन्स को कंट्रोल कर रहा है, पूरी बॉडी की क्रियाओं को कंट्रोल कर रहा है, तो सोमेटोट्रोपिन हो गया। दूसरा TSH, thyroid stimulating hormone. Simple सी बात है, किस ग्रंथि पे कंट्रोल करेगा इस हार्मोन के द्वारा? थायराइड पर। तो आपसे पूछा जाए कि पीयूष ग्रंथि थायराइड ग्रंथि पर क्रिया या पीयूष ग्रंथि थायरोक्सिन हार्मोन को कंट्रोल करने के लिए कौन सा हार्मोन छोड़ती है? TSH, thyroid stimulating hormone, thyroid प्रेरक हार्मोन। लीजिए स्क्रीनशॉट। तो पीयूष ग्रंथि के अग्र पीयूष भाग से पहला हो गया एसटीएच, वृद्धि हार्मोन, दूसरा हो गया टीएसएच, थायराइड पर नियंत्रण। ठीक है, अब आइए ये देखिएगा, तीसरा एमएसएच, मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन। ये मेलानोसाइट जो है हमारी त्वचा में पाई जाती है कोशिका, और ये मेलानोसाइट कोशिका कौन से वर्णक मुक्त करती है? मेलानोसाइट कोशिका जो है ये क्या करती है? मेलेनिन नाम का वर्णक मुक्त करती है, मेलेनिन, और ये मेलेनिन हमारी त्वचा के रंग को निर्धारित करता है। तो एमएसएच हार्मोन मेलानोसाइट त्वचा की मेलानोसाइट कोशिकाओं को प्रभावित करता है। हमारी बॉडी पर तिल और चकतों के निर्माण में एमएसएच हार्मोन जिम्मेदार है। अगला मैंने पहले भी डिस्कस किया एसीटीएच, एड्रीनल कॉर्टिकोट्रोपिक हार्मोन। ये हार्मोन एड्रिनल ग्रंथि के कौन से भाग पर नियंत्रण करेगा? कॉर्टेक्स पर। ठीक है, अगला है लैक्टोजेनिक हार्मोन, मेमोट्रोपिक या प्रोलैक्टिन। मेमेरी ग्लैंड्स, स्तन ग्रंथियों को बोलते हैं प्रोलैक्टिन। लैक्ट में कौन सा वर्ड है? लैक्टोज। तो लैक्टोजेनिक हार्मोन स्तन ग्रंथियों से दुग्ध उत्पादन की क्रिया को, लैक्टोजेनिक, लैक्टोज दूध शर्करा, तो स्तन ग्रंथियों में मेमोरी ग्लैंड्स में दूध उत्पादन को प्रेरित करता है। अगला है गोनेडोट्रोपिन। गोनेड किसको बोलते हैं बेटा? जननांग, है ना। दो प्रकार के हार्मोन है, एलएच ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, इसका एक नाम और है ICSH, interstitial cell stimulating hormone. नहीं पढ़ना आप तो ल्यूटिनाइजिंग याद कर लेना। ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन देखो क्या करेगा, सुनना। ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन पुरुष और महिला दोनों में ही जननांगों पर कार्य करेगा। तो ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन पुरुष हार्मोन और पुरुष जनन हार्मोन और मादा जनन हार्मोन के उत्पादन को कंट्रोल करेगा। यानी कि पुरुष में वृषण की जो लीडिंग सेल है, अंतराली कोशिका जिनसे कि टेस्टोस्टेरोन हार्मोन निकलता है, उसके उत्पादन को कंट्रोल करेगा। आगे चल के हम पढ़ेंगे भी वृषण में टेस्टोस्टेरोन हार्मोन कहां से निकलता है? टेस्टोस्टेरोन हार्मोन हमारे वृषणों में लीडिंग या अंतराली कोशिकाओं से निकलता है। तो एलएच क्या कर रहा है? एलएच मेल में टेस्टोस्टेरोन का उत्पादन, मेल में टेस्टोस्टेरोन का उत्पादन और फीमेल में एस्ट्रोजन के उत्पादन को कंट्रोल कर रहा है। एलएच हार्मोन ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन पुरुष में टेस्टोस्टेरोन के उत्पादन को और महिला में एस्ट्रोजन के उत्पादन को प्रेरित कर रहा है। इसी तरह अगला है FSH, follicle follicle stimulating hormone, पुटिका प्रेरक हार्मोन। ये क्या करेगा? ये पुरुष में पुरुष में शुक्राणुओं के उत्पादन को और महिला में अंडाणुओं के उत्पादन को प्रेरित करेगा। यानी बेटा पीयूष ग्रंथि दो प्रकार के गोनेडोट्रोपिन हार्मोन रिलीज करती है, दो प्रकार के जननांगों पर नियंत्रण करने वाले हार्मोन रिलीज करती है, जिनमें एलएच, एलएच तो जनन हार्मोन्स की मात्रा को कंट्रोल कर रहा है और एफएसएच हमारी जनन कोशिकाओं को प्रभावित कर रहा है। एलएच पुरुष में टेस्टोस्टेरोन, महिला में एस्ट्रोजन की क्वांटिटी को नियंत्रित कर रहा है और एफएसएच पुरुष में शुक्राणु और महिला में अंडाणु के उत्पादन को नियंत्रित कर रहा है। तो देखा जाए तो आपके पास देखिए, आपके पास कौन-कौन से हार्मोन है जो निकल रहे हैं अग्र पीयूष से। एक तो टीएसएच जिसको आप ग्रोथ हार्मोन कह रहे हैं पहला, दूसरा sorry sorry STH somatotropic hormone, somatotropic hormone या ग्रोथ हार्मोन नंबर वन। दूसरा टीएसएच, इससे किस पर कंट्रोल कर रहा है? थायराइड पे। तीसरा एमएसएच, इसके द्वारा त्वचा की मेलेनोसाइट कोशिकाओं पर नियंत्रण जो कि मेलेनिन नाम का वर्णक बना रही हैं। ACTH adrenal corticotropic hormone, adrenal ग्रंथि के कॉर्टेक्स भाग पर नियंत्रण, है ना। एलटीएच लैक्टोट्रोपिक हार्मोन, लैक्टोज शर्करा यानी दुग्ध के उत्पादन। और उसके बाद है ना एलएच पुरुषों में एस्ट्रोजन, महिला में पुरुषों में टेस्टोस्टेरोन, महिला में एस्ट्रोजन के उत्पादन को कंट्रोल कर रहा है। और एफएसएच पुरुषों में शुक्राणु, महिलाओं में अंडाणु के उत्पादन को कंट्रोल कर रहा है। ठीक है, एसटीएच वृद्धि को कंट्रोल कर रहा है, टीएसएच थायराइड पर नियंत्रण कर रहा है, एमएसएच त्वचा की मेलेनोसाइट कोशिका पर नियंत्रण कर रहा है। ठीक है, एसीटीएच एड्रिनल ग्रंथि के कॉर्टेक्स भाग पर नियंत्रण कर रहा है, है ना। लैक्टोट्रोपिक हार्मोन दुग्ध उत्पादन को प्रेरित कर रहा है, एलएच पुरुष में टेस्टोस्टेरोन के उत्पादन को और महिला में एस्ट्रोजन के उत्पादन को प्रेरित कर रहा है। इसी तरह एफएसएच पुरुष में शुक्राणुओं के उत्पादन को प्रेरित कर रहा है और महिला में अंडाणुओं के उत्पादन को प्रेरित कर रहा है। ठीक है, तो ये हार्मोन्स के माध्यम से जो हमारा जो पीयूष ग्रंथि का अग्रभाग है, क्योंकि हमने पढ़ा ये पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि का है, तो पीयूष ग्रंथि किस तरीके से कंट्रोल बॉडी की अलग-अलग ग्रंथियों पर कर रही है ये याद रखना है। क्लियर, समझ गए बात को? स्क्रीनशॉट ले लीजिए यहां से। ठीक है, अब हम बात करेंगे बेटा पश्च पीयूष। देखना पश्च पीयूष, पश्च पीयूष को बोलते हैं न्यूरोहाइपोफाइसिस। पश्च पीयूष का नाम क्या है? न्यूरोहाइपोफाइसिस। देखना पश्च पीयूष से दो हार्मोन निकलते हैं, एक तो निकलता है ऑक्सीटोसिन। दोस्तों ऑक्सीटोसिन को लव हार्मोन कहते हैं, ऑक्सीटोसिन को हैप्पीनेस हार्मोन या फील गुड हार्मोन कहते हैं। पढ़ाऊंगा मैं आगे चल के और अच्छे से कौन कौन से हैप्पी हैप्पीनेस हार्मोन है। ऑक्सीटोसिन को पिटोसिन भी कहते हैं, ऑक्सीटोसिन को दुग्ध मोचक हार्मोन कहते हैं, ऑक्सीटोसिन को प्रसव हार्मोन, पार्चुरेशन हार्मोन कहते हैं, ऑक्सीटोसिन को गर्भपात हार्मोन भी कहते हैं। अब इतनी चीजें क्यों कहते हैं सुनो।
प्रसव हार्मोन बच्चे की डिलीवरी के समय भ्रूण की ऊपर नीचे जो गति होती है, भ्रूण को ऊपर नीचे पुश किया जाता है, जो भ्रूण को ऊपर नीचे पुश करते हैं वो वो ऑक्सीटोसिन करता है। कभी कभी प्रसव के उचित समय से पहले ही ऑक्सीटोसिन की मात्रा बढ़ जाती है, जिसके कारण लेबर पेन या प्रसव पीड़ा चालू हो जाती है, जिसके कारण बच्चे को अबॉर्ट करवाना पड़ता है, इसलिए इसको गर्भपात हार्मोन भी कहते हैं। दुग्ध मोचक हार्मोन, ये हार्मोन जो होता है मवेशियों में इसके इंजेक्शन लगाने से मवेशियों में दुग्ध उत्पादन बढ़ जाता है, दुग्ध ग्रंथियों को एक्साइट करता है ज्यादा दूध उत्पादन के लिए, है ना। और लव हार्मोन कहते हैं शारीरिक संबंध की इच्छा, शारीरिक संबंध की इच्छा जागृत करता है, शारीरिक संबंध की इच्छा जागृत करता है, ठीक है। ये ऑक्सीटोसिन हार्मोन, क्लियर, तो काफी इंपॉर्टेंट है, है ना। अगला जो हार्मोन है एडीएच या वैसोप्रेसिन, ये पश्च पीयूष के द्वारा निकलते हैं। एडीएच का नाम है anti diuretic hormone, anti diuretic hormone, या इसी को बोलते हैं प्रतिमूत्रल हार्मोन। प्रतिमूत्रल हार्मोन क्या करता है? ये मूत्र में से, मूत्र में जल कम करता है, मूत्र में जल को क्या करता है? कम कर देता है, मूत्र में से जल को वापस बॉडी में खींच लेता है एडीएच, है ना। लेकिन अगर एडीएच की कमी हो जाए तो मूत्र में जल क्या हो जाएगा? ज्यादा, मूत्र में जल ज्यादा हो जाएगा। ज्यादा होने की समस्या को डायूरेसिस बोलते हैं। मूत्र में जल ज्यादा हो जाएगा, इस समस्या को डायूरेसिस बोलते हैं। और जब ये, जब ये प्रॉब्लम परमानेंट हो जाए तो इसको डायबिटीज इंसिपिडस, मैंने आपको बोला था डायबिटीज दो प्रकार का होता है, डायबिटीज मेलिटस और डायबिटीज इंसिपिडस। डायबिटीज मेलिटस में मूत्र में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाती है, इस कारण रोगी को बार बार टॉयलेट जाना पड़ता है। और डायबिटीज इंसिपिडस में मूत्र में जल ज्यादा हो जाता है, जिसकी वजह से रोगी को बार बार टॉयलेट जाना पड़ता है। तो अग्र पीयूष पश्च पीयूष क्लियर हो गया होगा बेटा, अग्र पीयूष और पश्च पीयूष, है ना, ठीक है। अग्र पीयूष से बहुत सारे हार्मोन्स मैंने पढ़ाए, पश्च पीयूष से दो हार्मोन याद रखने, ऑक्सीटोसिन और साथ में एडीएच आपको याद रखना, ठीक है। चलिए इसके बाद हम बात करने वाले हैं, इसके बाद हम जो बात करेंगे, देखिए वन सेकेंड, एडीएच हार्मोन हो गया हमारे सामने, ठीक है। एडीएच के बाद अब हम जो हमारे जो ग्रंथियां हैं, जिनमें जनन ग्रंथियां हो गई, वृषण और अंडाशय, ठीक है, उनके बारे में हम लोग समझेंगे। वृषण और अंडाशय के बारे में तो आप वैसे ऑलरेडी पढ़ ही रखे हैं, लेकिन फिर भी आपको पढ़ा देता हूं और कुछ चीजें पढ़ा देता हूं, ठीक है। चलिए देखो जरा ध्यान दो, हमारे जनन ग्रंथियां, ठीक है, वृषण टेस्टिस। वृषण कहां पाए जाते हैं? उदर गुहा के नीचे, एब्डोमिनल कैविटी के नीचे पाए जाते हैं, क्योंकि यहां का तापमान बॉडी के टेम्परेचर से दो से तीन डिग्री सेंटीग्रेड कम होता है और ये तापमान कम होने से शुक्राणु उत्पादन अच्छे से होता है, शुक्राणुओं के उत्पादन के लिए जरूरी है। ठीक है, वृषण के अंदर एक विशेष प्रकार की कोशिकाएं हैं जिन्हें बोलते हैं लीडिंग या अंतराली कोशिका, लीडिंग या अंतराली कोशिका। इनके द्वारा एंड्रोजन, नर जनन हार्मोन को क्या बोलते हैं? एंड्रोजन उत्पादित किए जाते हैं, जिनमें प्रमुख है टेस्टोस्टेरोन। ये टेस्टोस्टेरोन हार्मोन जो है ये एक प्रकार का नर जनन हार्मोन है और ये टेस्टोस्टेरोन हार्मोन को मेल रिप्रोडक्टिव हार्मोन, नर जनन हार्मोन कहते हैं। ठीक है, ये मेल कैरेक्टर्स के लिए जिम्मेदार होता है। इसी तरह फीमेल में अंडाशय, अंडाशय को बोलते हैं ओवरी। अंडाशय में याद रखना, अंडाशय में एक स्ट्रक्चर होती है जिसका नाम है ग्राफियन फॉलिकल। ग्राफियन फॉलिकल, ये ग्राफियन फॉलिकल से कौन सा हार्मोन निकलता है? एस्ट्रोजन हार्मोन निकलता है, एस्ट्रोजन हार्मोन। ठीक है, और इसके अलावा यूट्रस में महिला का जो गर्भाशय है, गर्भाशय में एक स्ट्रक्चर बनती है जिसका नाम है कार्पस ल्यूटियम। कार्पस ल्यूटियम, ये कार्पस ल्यूटियम येलो कलर की एक स्ट्रक्चर है। इसके द्वारा कौन सा हार्मोन निकलता है? प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन। तो महिला में जनन हार्मोन दो हैं, एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन। ठीक है, एस्ट्रोजन हार्मोन को गर्भ निर्धारक हार्मोन बोलते हैं और प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन को गर्भ की तैयारी। प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन गर्भावस्था को गर्भ के लिए तैयार करता है। प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन है ना, गर्भावस्था को गर्भ के लिए तैयार करता है। ठीक है, प्रेगनेंसी के बाद एक क्वेश्चन आता है, प्रेगनेंसी के बाद किस हार्मोन का लेवल घट जाता है? तो प्रेगनेंसी के बाद प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल घट जाता है। क्यों? क्योंकि फिर बार बार गर्भावस्था के लिए तैयार नहीं करना, प्रोजेस्ट्रॉन की मात्रा कम हो जाती है। क्योंकि देखो महिला में मासिक चक्र होता है, मासिक चक्र के दौरान क्या होता है, जो गर्भाशय की दीवार है वो टूटकर बाहर जाती है। महिला में प्रत्येक मासिक चक्र के दौरान गर्भाशय की वो परत जिससे बच्चा जुड़ता है, एंडोमेट्रियम, एंडोमेट्रियम नाम की परत होती है जिससे बच्चा नौ महीने जुड़ा रहता है। तो हर मासिक चक्र के दौरान वो एंडोमेट्रियम ब्लड के साथ उस एंडोमेट्रियम के टिश्यूज बाहर चले जाते हैं रिपेयर होने के लिए, ताकि पुराने टिश्यूज क्षतिग्रस्त ऊतक बाहर चले जाएं और नए ऊतक बने। तो जब एंडोमेट्रियम महिला के मासिक चक्र में जो ब्लीडिंग फेज है, रक्तस्राव प्रावस्था है, उसमें जो क्षतिग्रस्त ऊतक जब बाहर चले जाते हैं एंडोमेट्रियम के गर्भा, गर्भाशय की जो आंतरिक परत है एंडोमेट्रियम, उसके जो डैमेज्ड टिश्यूज हैं वो ब्लड के साथ जब बाहर चले जाते हैं तो बचा हुआ भाग जो होता है उसको कार्पस ल्यूटियम कहते हैं। और ये बचा हुआ भाग प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन रिलीज करता है और ये प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन वापस से गर्भाशय की, नए गर्भाशय की मरम्मत करता है, मतलब गर्भाशय का नया टिश्यूज बनाता है। तो ये गर्भ की तैयारी करने वाला हार्मोन है। एक बार प्रेगनेंसी हो गई तो उसके बाद जो है मासिक धर्म बंद हो जाएगा, मेंस्ट्रुअल साइकिल बंद हो जाएगा, तो ये कार्पस ल्यूटियम की क्वांटिटी बच जाएगी, कम रहेगी, ये ज्यादा नहीं बनेगा, ज्यादा नहीं बनेगा तो प्रोजेस्ट्रॉन का उत्पादन घट जाएगा। तो ये हमारे जनन हार्मोन्स के बारे में है, हमारे रिप्रोडक्टिव हार्मोन्स के बारे में बात है, ठीक है। चलिए क्लियर हुई बात यहां तक, ओके। इसके साथ ही अगर मैं बात करूं तो हमने हाइपोथैलेमस को क्या कहा है, मास्टर ऑफ मास्टर या हेडमास्टर ग्रंथि कहा है हाइपोथैलेमस को, ठीक है। हाइपोथैलेमस हमारी भूख, प्यास, दर्द, बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन करता है। हाइपोथैलेमस को सुपर मास्टर या हेडमास्टर या मास्टर ऑफ मास्टर क्यों कहा है? क्योंकि हाइपोथैलेमस पीयूष ग्रंथि पर कंट्रोल करता है, है ना। दो हार्मोन छोड़ता है, सोमेटोस्टेटिन और जीएनआरएच, गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन, है ना। तो याद रखना कि दो हार्मोन छोड़ता है hypothalamus, GnRH gonadotropin releasing hormone, ठीक है, और इसके अलावा सोमेटोस्टेटिन हार्मोन। ये दोनों हार्मोन्स के द्वारा जो हाइपोथैलेमस है वो पीयूष ग्रंथि पर कंट्रोल अपना बना के रखता है। तो पीयूष ग्रंथि मास्टर, हाइपोथैलेमस सुपर मास्टर, ठीक है। पीयूष ग्रंथि कई हार्मोन्स के माध्यम से बॉडी की ग्रंथियों पर कंट्रोल करती है, जैसे TSH, ACTH, MSH, LTH, LH, FSH। भाई एलएच, एफएसएच के द्वारा अंडाशय और वृषणों पर नियंत्रण कर रखा है, एसीटीएच के द्वारा एड्रेनल ग्रंथि के कॉर्टेक्स पर नियंत्रण कर रखा है, टीएसएच के द्वारा थायराइड पर नियंत्रण कर रखा है, ग्रोथ हार्मोन के द्वारा पूरी बॉडी पर कंट्रोल कर रखा है, है ना, एलटीएच के द्वारा स्तन ग्रंथियों पर कंट्रोल कर रखा है, है ना, एमएसएच के द्वारा त्वचा की मेलानोसाइट कोशिकाओं पर नियंत्रण कर रखा है। क्लियर, ये पीयूष ग्रंथि ने कर रखा है। पीयूष ग्रंथि पर कंट्रोल किसने कर रखा है? हाइपोथैलेमस ने। कौन कौन से हार्मोन है? दो हार्मोन नोट्स में लिखे हुए हैं, जीएनआरएच और सोमेटोस्टेटिन, ठीक है, क्लियर। चलिए ओके, यहां तक बात ठीक। चलिए देखिएगा, इसके बाद हम बात करेंगे यहां पे, वन सेकेंड। चलिए देखो ये वाला लिखा हुआ है यहां पे साफ साफ, क्लियर, कि हाइपोथैलेमिक हार्मोन में जीएनआरएच हार्मोन, जीएनआरएच हार्मोन पिट्यूटरी ग्रंथि से निकलने वाले गोनेडोट्रोपिन हार्मोन की मात्रा बढ़ाता है, जबकि सोमेटोस्टेटिन हार्मोन पिट्यूटरी के ग्रोथ हार्मोन की मात्रा का संदमन करता है। इसीलिए हाइपोथैलेमस को संदमन का मतलब कम करता है। क्लियर, समझ गए बात को? तो ये चीजें आपको याद रख लेनी है, ठीक है, स्क्रीनशॉट। अब चलिए, अब दोस्तों मैं आपको पढ़ाने वाला हूं जो इंसेक्ट, जो कीट झुंड बनाकर चलते हैं, उनमें अपने साथियों को पहचानने के लिए विशेष प्रकार के हार्मोन होते हैं जिन्हें एक्टो हार्मोन या फेरोमोन्स कहते हैं। याद रखना, झुंड बनाकर चलने वाले कीटों में अपने साथियों को पहचानने के लिए विशेष प्रकार के हार्मोन होते हैं जिनको एक्टो हार्मोन या फेरोमोन्स कहते हैं। क्लियर? चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करें हमारी बॉडी में, वन सेकेंड, नेक्स्ट हम बात करेंगे तो हम देखेंगे कि आ, ये हो गया insect ecto hormone. Yes, motivation hormone किसे कहते हैं? मोटिवेशन हार्मोन, तो मोटिवेशन हार्मोन कहा जाता है डोपामाइन को। डोपामीन एक प्रकार का न्यूरोट्रांसमीटर है, ये हमारे ब्रेन को एक्साइट करता है किसी भी चीज के लिए, ठीक है। इसके अलावा फील गुड या हैप्पीनेस हार्मोन, फील गुड या हैप्पीनेस हार्मोन, फील गुड या हैप्पीनेस हार्मोन, फील गुड या हैप्पीनेस हार्मोन की बात करें, है ना, प्रसन्नता के हार्मोन, तो चार हार्मोन पढ़ेंगे आप, सेरोटोनिन, ऑक्सीटोसिन, ठीक है, सेरोटोनिन हो गया, ऑक्सीटोसिन हो गया, एक आपका हो गया एंडोर्फिन और एक हो गया डोपामाइन। ये चार हार्मोन्स को क्या बोला जाता है? फील गुड हार्मोन बोलते हैं। ये चारों हार्मोन्स जो है वो एक्सरसाइज करने से या जब आप अपनी हॉबीज का कोई काम करते हैं, अपनी खुशी का कोई काम करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, डांस करते हैं, ठीक है, या शारीरिक संबंध बनाते हैं, फिजिकल रिलेशंस स्थापित करते हैं, ठीक है, इन चीजों से, ठीक है, या फिर आप म्यूजिक सुनते हैं, इससे क्या होता है, इससे ये हार्मोन्स बॉडी में बढ़ते हैं जिससे कि हमारा स्ट्रेस रिलीज होता है, ठीक है। अपने आ, जैसे शारीरिक संबंध का मतलब केवल केवल सेक्स या फिजिकल रिलेशन से नहीं है, इट इज कि भाई आप अपने, जैसे कई लोग होते हैं जिनको अपने पालतू पशुओं के साथ खेलना, मस्ती करना पसंद है, तो अगर अपने पालतू पशुओं के साथ, छोटे बच्चे के साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं, छोटे बच्चे के साथ खेल रहे हैं, कूद रहे हैं, तो आपकी बॉडी में हार्मोन्स का लेवल क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, ठीक है। तो ये जो है याद रखना है। क्लियर। अब मैं आपको एक जो है वन सेकेंड एक पीडीएफ, एक कुछ छोटी सी बात मैं आपको एनसीईआरटी की दिखाने वाला हूं, ठीक है। तो एक बार के लिए मुझे गूगल खोलना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं वन सेकेंड एनसीईआरटी का मैं आपको एक टॉपिक दिखवाने वाला हूं।
वो, वो, वो कहां से आएगा? ये ये तो आ नहीं रहा, नहीं आ रहा। हम्म ये ये आ तो नहीं रहा भाई। चलिए हम्म कीबोर्ड का ऑप्शन आ ही नहीं रहा। चलिए इसको वॉइस सर्च से कर लेते हैं, क्या नहीं होगा? चलिए फिर दोस्तों एनसीईआरटी से मैं आपको एक ऐसी चीज दिखा रहा हूं जो इलेवेंथ क्लास एनसीईआरटी में टेंथ तक इसका कोई जिक्र नहीं है, लेकिन इलेवेंथ क्लास इलेवेंथ क्लास जो एनसीईआरटी है उसके अंदर जिक्र है। तो नोट्स में आपको ये चीज मैंने डाली नहीं है, लेकिन ये चीज थोड़ा सा पढ़ लेना कि भाई जैसे हमारी ग्रंथियां हैं बॉडी की, उनसे हार्मोन निकलते हैं, तो कुछ हार्मोन्स ऐसे हैं जो हार्ट से, किडनी से, हमारे पाचन पथ के द्वारा भी निकलते हैं। ठीक है, तो हम वही बात करने वाले हैं। जैसे सबसे पहले बात करें कि जो हमारा हार्ट है, तो हार्ट के द्वारा हार्ट के द्वारा एक पेप्टाइड हार्मोन निकलता है। पेप्टाइड, पेप्टाइड का मतलब एक तरीके से अमीनो अम्लों का बना हुआ हार्मोन है जिसका नाम है ए एन एफ। ए एन एफ देखिए क्या लिखा हुआ है, एट्रियल नेट्रीयूरेटिक फैक्टर। ठीक है, ये हार्मोन क्या करता है? ये हार्मोन ब्लड प्रेशर कम करता है, ब्लड प्रेशर कम करता है, बीपी कम करता है। जब ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है तो ANF is secreted which cause dilation of the blood vessels, यानी ये रुधिर वाहिनियों को क्या करता है? रुधिर वाहिनियों को फैलाता है। क्लियर, रुधिर वाहिनियों को फैलाता है। क्लियर, तो याद रखना है आपको कि हमारा हार्ट भी एक प्रकार का हार्मोन रिलीज करता है, उसका नाम है एएनएफ, एट्रियल नेट्रीयूरेटिक फैक्टर, है ना। ये हार्मोन जो है ये ब्लड प्रेशर को कम करता है। ठीक है, दूसरा, juxtaglomerular cells of kidney produce, kidney के अंदर एक विशेष प्रकार की कोशिकाएं हैं, किडनी के अंदर एक विशेष प्रकार की कोशिकाएं हैं जिनका नाम है जक्स्ट्रा ग्लोमेरुलस कोशिकाएं, जक्स्ट्रा ग्लोमेरुलस सेल, इनसे याद रखना है एक हार्मोन निकलता है जिसका नाम है इरिथ्रोपोइटिन। इरिथ्रोपोइटिन हार्मोन क्या कर रहा है, ये आरबीसी के उत्पादन को बढ़ाता है। क्लियर? तो इरिथ्रोपोइटिन हार्मोन याद रखना, इरिथ्रोपोइटिन हार्मोन जो है इरिथ्रोपोइसिस यानी कि आरबीसी के निर्माण की क्रिया को क्या करता है, बढ़ाता है। और ये भी आपका कैसा हार्मोन है, पेप्टाइड हार्मोन है, ये भी अमीनो अम्लों की श्रृंखला का बना हार्मोन है। ये इसलिए पढ़ा रहा हूं क्योंकि पूछ लिए जाते हैं। अब सुनना, अब इसके बाद है endocrine cell present in different part of the gastrointestinal intestine tract, यानी हमारे पाचन तंत्र का, हमारे आमाशय और पाचन तंत्र में कई प्रकार के हार्मोन जो है वो निकलते हैं, जिनमें गैस्ट्रिन सबसे पहला हार्मोन पाचन पथ के द्वारा गैस्ट्रिन। देखिए क्या लिखा हुआ है, gastrin acts on the gastric glands, ये पाचक ग्रंथियों पर कार्य करता है, stimulate the secretion of hydrochloric acid, मतलब ये एचसीएल का उत्पादन बढ़ाता है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का उत्पादन क्या करता है, बढ़ाता है। कौन से अंग पर कार्य करेगा, आमाशय में। आमाशय में एचसीएल के उत्पादन को क्या करता है, बढ़ाता है। ये भी पेप्टाइड हार्मोन है सारे के सारे। गैस्ट्रिन के बाद अगला जो हार्मोन है वो है सीक्रेटिन। ये सीक्रेटिन पूछा गया है पेपर में, इसीलिए मैंने चर्चा की है। सीक्रेटिन जो है, सीक्रेटिन जो है ये अग्नाशय ग्रंथि पर कार्य करता है, अग्नाशय ग्रंथि पर कार्य करता है, ठीक है, अग्नाशय ग्रंथि पर कार्य करता है। साथ ही साथ ये क्या कह रहा है, अग्नाशय ग्रंथि पर कार्य करता है, जल व जल और बाइकार्बोनेट, जल और बाइकार्बोनेट की मात्रा को कंट्रोल करता है, है ना। अग्नाशय ग्रंथि पर कंट्रोल करके अग्नाशय से निकलने वाले जल और बाइकार्बोनेट की मात्रा को कंट्रोल करता है, ठीक है। इसके बाद अगला हार्मोन है सीसीके, इसको बोलते हैं कोलेसिस्टोकाइनिन। सीसीके, सीसीके को बोलते हैं कोलेसिस्टोकाइनिन। कोलेसिस्टोकाइनिन जो है, याद याद रखिएगा क्या लिखा हुआ है, CCK acts on both pancreas and gallbladder and stimulate the secretion of pancreatic enzymes और बाइल जूस। यानी कि ये देखा जाए तो अग्नाशयी एंजाइम और अग्नाशयी एंजाइम जो अग्नाशय रस से निकलते हैं, वह पित्त रस, पित्त रस हमारी बॉडी में पाचन तंत्र में काम आता है, पित्त रस की मात्रा को क्या करते हैं, बढ़ाते हैं, ठीक है। तो कोलेसिस्टोकाइनिन याद रखिएगा, क्लियर। उसके बाद है gastric inhibitory peptide, GIP, inhibits gastric secretion and motility, ठीक है। देखो ये कोई ज्यादा मेजर चीज नहीं है, क्लियर। इसके बाद अगर हम बात करें तो ये कह रहा है कि ये क्या करता है, जीआईपी इनहिबिट्स गैस्ट्रिक सीक्रेशन, यानी ये जो जीआईपी है ये जठर रस की मात्रा घटाता है, ठीक है, गैस्ट्रिक जूस की क्वांटिटी घटाता है। जीआईपी, जीआईपी का मतलब है गैस्ट्रिक इनहिबिटरी पेप्टाइड। गैस्ट्रिक का मतलब पाचन, इनहिबिटरी का मतलब है घटाने वाला पेप्टाइड, ठीक है। तो देखो ये थोड़ा लेवल की चीज है, लेकिन इलेवेंथ क्लास एनसीईआरटी में है, वुमेन सुपरवाइजर में क्वेश्चन आया था, इसलिए मैं डिस्कस कर रहा हूं। देखो क्या डिस्कस करना है, हार्ट के द्वारा एक पेप्टाइड हार्मोन, किडनी के द्वारा एक पेप्टाइड हार्मोन और हमारे पाचन पथ के द्वारा चार पेप्टाइड हार्मोन मुक्त किए जा रहे हैं। हार्ट के द्वारा एएनएफ नाम का एट्रियल नेट्रियूरेटिक फैक्टर, ये क्या कर रहा है, बीपी को कम करता है, रुधिर वाहिकाओं को फैला के। किडनी में जक्स्ट्राग्लोमेरुलस नाम की कोशिकाएं होती हैं, उनसे एरिथ्रोपोइटिन एक पेप्टाइड हार्मोन निकल रहा है जो आरबीसी के उत्पादन को बढ़ा रहा है। पाचन पथ में गैस्ट्रिन आमाशय में एचसीएल के उत्पादन को बढ़ा रहा है, सीक्रेटिन अग्नाशय रस पर कार्य कर रहा है, साथ ही साथ जल और बाइकार्बोनेट की मात्रा को बढ़ा रहा है, कोलेसिस्टोकाइनिन अग्नाशयी एंजाइम और पित्तरस की मात्रा बढ़ा रहा है, और जीआईपी गैस्ट्रिक इनहिबिटरी पेप्टाइड ये जठर रस की मात्रा को क्या कर रहा है, घटा रहा है। तो ये एनसीईआरटी का हमारे सामने एक स्क्रीनशॉट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये कोई नहीं पढ़ता है, है ना, कोई नहीं पढ़ता है तो ये पूछ लिया जा सकता है। अगला मैं आपके सामने बात करता हूं, देखिए कुछ कुछ हार्मोन किसके बने हैं उसकी बात करी गई है। देखो ये ये ध्यान देना, ठीक है, ये वाला कुछ हार्मोन किस चीज के बने हैं, ठीक है, इसके बारे में ध्यान दीजिएगा। देखो सबसे पहले पेप्टाइड, पॉलीपेप्टाइड या प्रोटीन हार्मोन। प्रोटीन एक पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला है, इसलिए यहां पे डिस्कस कर रहे हैं। तो इंसुलिन, ग्लूकागोन, पिट्यूटरी के द्वारा निकलने वाले हार्मोन और हाइपोथैलेमस के द्वारा निकलने वाले हार्मोन, ये किसके बने हैं, प्रोटीन या पेप्टाइड के बने हैं। इसके अलावा अभी अभी हमने बात की है हार्ट के द्वारा निकलने वाला हार्मोन, किडनी के द्वारा निकलने वाला हार्मोन और पाचन पथ द्वारा निकलने वाले हार्मोन, ये भी कैसे हैं, ये भी पेप्टाइड हैं। तो इंसुलिन ये पूछा जा सकता है निम्नलिखित में से कौन एक पेप्टाइड हार्मोन है, निम्नलिखित में से कौन एक प्रोटीन हार्मोन है, पूछा जा सकता है। स्टीरॉयड हार्मोन कौन कौन से हैं, तो कॉर्टिसोल, टेस्टोस्टेरोन, एस्ट्राडायोल, प्रोजेस्ट्रॉन यानी जनन हार्मोन, जो जनन हार्मोन है हमारे एस्ट्रोजन, प्रोजेस्ट्रॉन, कॉर्टिसोल, कॉर्टिसोल जो है एड्रिनल ग्रंथि से निकल रहा है। इसके अलावा जितने भी हमारे जनन हार्मोन है सब स्टीरॉयड हार्मोन है। क्लियर। उसके बाद बात करें, अच्छा पेप्टाइड हार्मोन में एक याद रख लेना, एड्रेनलिन भी याद रख लेना, ठीक है, या मैं नीचे लिख दूंगा इसको, ये एड्रेनलिन, ठीक है। इसके बाद आयोडोथायरोनिन्स, इसका मतलब है आयोडीन की फॉर्म में, तो थायराइड हार्मोन है। और अमीनो एसिड के द्वारा कौन बन रहा है, एड्रेनलिन बन रहा है। तो ये चार प्रकार की कैटेगरीज याद रखिएगा। स्टीरॉयड हार्मोन कौन कौन है, कार्टिसोल आपका स्टीरॉयड है, और जनन हार्मोन टेस्टोस्टेरोन, प्रोजेस्टेरोन, एस्ट्रोजन हमारे क्या है, स्टीरॉयड हार्मोन है। उसके बाद आयोडीन व्युत्पन्न कौन है, थायराइड हार्मोन आयोडीन व्युत्पन्न है। अमीनो अम्ल व्युत्पन्न कौन है, एड्रेनलिन हार्मोन आपका अमीनो एसिड डेरिवेटिव है। और पेप्टाइड, पॉलीपेप्टाइड या प्रोटीन हार्मोन के रूप में इंसुलिन हो गया, ग्लूकागोन हो गया, पीयूष ग्रंथि के हार्मोन हो गए, हाइपोथैलेमस के हार्मोन हो गए, हृदय, किडनी, पाचन पथ के हार्मोन हो गए, सब क्या है, इस लेवल पे जानकारी बेटा कोई नहीं देगा, मैं फिर कह रहा हूं कुछ चीजें आपको नोट्स में अपडेट करनी पड़ेंगी इस टॉपिक में, ठीक है, क्योंकि ये टॉपिक एक्चुअली कोई पढ़ाता नहीं है, ठीक है। लेकिन मेरे क्या पिछली बार वुमेन सुपरवाइजर में क्वेश्चन आया, रेलवेज में एक दो बार क्वेश्चन आए हैं, तो मुझे लगा कि चलो ठीक है, क्यों छोड़ना, ये भी पढ़ लेते हैं, है ना। जब सभी पढ़ डाला है तो इसको पढ़ने में भी दिक्कत होनी नहीं चाहिए। एंड लास्ट एंड फाइनल में आपको एक डायग्राम जो है थोड़ा छोटा सा दिखाऊंगा, ठीक है, क्लियर। देखिए ये किडनी के ऊपर आप एड्रिनल ग्रंथि देख रहे हैं, ठीक है, ये देख पाएंगे, क्लियर। ये आप थायराइड ग्रंथि देख सकते हैं, थायराइड ग्रंथि एच आकार की ग्रंथि है, ठीक है, ये भी हमने देख लिया, ठीक है, एच आकार की ग्रंथि है, तितली के आकार की ये थायराइड आप देख पा रहे हैं, थायराइड में पैराथायराइड देख पा रहे हैं छोटी छोटी, ठीक है, तो ये भी आप देख पाएंगे, क्लियर। चलिए अब देखो ये आपका एक डायग्राम है, देखो हार्ट का, ये आपका डायग्राम है बॉडी का, ठीक है। तो डायग्राम को आप जब जूम करके इस तरह से देखेंगे तो आपको चीजें मिलेंगी, ठीक है। देखिएगा आप क्या देखेंगे, सबसे पहले ब्रेन, ब्रेन के अंदर आपको तीन ग्रंथियां मिलेंगी, हाइपोथैलेमस, पीनियल और पिट्यूटरी। पीनियल ऊपर की तरफ, पिट्यूटरी नीचे की तरफ, है ना। एपिफाइसिस पीनियल है, हाइपोफाइसिस पिट्यूटरी है और हाइपोथैलेमस, ठीक है। उसके बाद गले में ये थायराइड रही और यहीं पे पैराथायराइड रही। उसके बाद ये आपके सीने में क्या हो गई, थाइमस ग्रंथि, ये पैंक्रियाज है, ठीक है, पैंक्रियाज किडनी के दोनों के ऊपर एड्रिनल ग्रंथि, और फिर ये जनन ग्रंथियां हो गई। ये पुरुष में आपके वृषण हो गए, महिला में अंडाशय हो गए, ठीक है, क्लियर। तो इस तरह से आप इन चीजों को याद कर लेंगे। टॉपिक हमारा फिनिश है एंडोक्राइन ग्लैंड्स, ठीक है, ग्लैंड्स एंड हार्मोन्स, ठीक है। और इसमें हमने किसी भी लेवल पर जाकर किसी भी चीज को छोड़ा नहीं है। क्लियर हुई बात यहां तक, ठीक है। अच्छा एक चीज मैं आपको बता देता हूं, यहाँ पे जब आप ग्लैंड्स को पढ़ने के लिए जाते हैं तो आपको क्या पढ़ना पड़ेगा, सबसे पहले ग्रंथि अंतःस्रावी है कि बहिस्रावी है कि मिश्रित है, इनका वर्गीकरण पढ़ा। एक एक ग्रंथि मैंने आपको पढ़ाई है। सबसे पहले मेलेटोनिन का एक कंफ्यूजन था तो कंफ्यूजन भी हमने दूर कर लिया, ठीक है। उसके बाद उस चीज को नोट्स में उसी हिसाब से अपडेट कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद हमने जो है सारे के सारे हार्मोन्स, एड्रिनल ग्रंथि के अंदर दो भाग पढ़े, एड्रिनल कॉर्टेक्स, एड्रिनल मेडुला, बहुत इंपॉर्टेंट रहा, ठीक है। उसके बाद हमने पीयूष ग्रंथि के भाग पढ़े, तो अग्र पीयूष, पश्च पीयूष, अग्र पीयूष से कौन कौन से हार्मोन है, पश्च पीयूष से कौन कौन से हार्मोन है, वो हमने डिस्कस कर लिया, ठीक है। तो ले देकर बात यह है, हमने बेस्ट से बेस्ट चीजों को पढ़ा है, तरीके से पढ़ा है, क्लियर। डायग्राम्स के थ्रू भी आपको चीजें समझा दी, है ना। इसके अलावा जो एक्स्ट्रा हार्मोन्स और एंजाइम्स हैं, ठीक है, उनके बारे में भी हमने डिस्कस किया। हार्मोन एंजाइम हमेशा प्रोटीन के बने होते हैं, हार्मोन प्रोटीन के, है ना, पेप्टाइड के, स्टीरॉइड के, अमीनो अम्ल के, अलग अलग चीजों के बने हो सकते हैं, हमने डिस्कस किया है, ठीक है।
सबसे बड़ी ग्रंथि के बारे में बात की, लीवर। सेकंड नंबर पे अंतःस्रावियों में सबसे बड़ी कौन है? थायराइड। सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है? पीनियल। सेकंड नंबर पे पीनियल के बाद कौन है? पीयूष है सबसे छोटी, ठीक है। ग्रंथि के अंदर ग्रंथि किसे कह रहे हो? पैराथायराइड को। जीवन का टेम्पो किसको बोल रहे हो, है ना? थायराइड ग्रंथि को। तीसरी आंख किसको कह रहे हो? पीनियल ग्रंथि को कह रहे हो, है ना। मास्टर ग्रंथि किसको बोल रहे हो? पीयूष को। सुपर मास्टर, हेड मास्टर किसको बोल रहे हो? हाइपोथैलेमस को बोल रहे हो। हार्ट के सबसे नजदीक कौन है? थाइमस ग्रंथि है, ठीक है। तो ये सारी चीजें with hormones, with with details हमने चीजों को कंप्लीट किया है, ठीक है। हाइपोथैलेमस के द्वारा दो हार्मोन छोड़े जा रहे हैं जिनके द्वारा वो क्या कर रहा है, जिनके द्वारा वो पीयूष ग्रंथि की फंक्शनिंग को कंट्रोल कर रहा है। वो हार्मोन कौन कौन से हैं? G N R H, gonadotropin releasing hormone, और अगला सोमेटोस्टेटिन हार्मोन। जीएनआरएच के माध्यम से वो पीयूष ग्रंथि द्वारा निकलने वाले एल एच एफ एस एच यानी जो गोनेडोट्रोपिन हार्मोन है उनकी मात्रा को बढ़ाता है। साथ ही साथ जो आपका, जो आपका कौन सा हार्मोन है, जो आपका सोमेटोस्टेटिन हार्मोन है, उसके द्वारा जो हाइपोथैलेमस है वो पीयूष ग्रंथि से निकलने वाले वृद्धि हार्मोन की मात्रा को घटाता है। यानी देखा जाए तो हाइपोथैलेमस पीयूष ग्रंथि पर अपना अप्रत्यक्ष नियंत्रण है ना स्थापित कर रहा है इन दो हार्मोन्स की मदद से, ठीक है। क्लियर रहेगी बात। तो यही सारी चीजें हमने डिस्कस करी हैं, है ना। और ये याद रखना, ये याद रखना कौन सा वाला, ये है ना, ये कोई नहीं पढ़ाता है, कोई नहीं पढ़ाएगा आपको। हार्ट के द्वारा भी एक हार्मोन निकल रहा है, एएनएफ पेप्टाइड है। किडनी के द्वारा एक हार्मोन निकल रहा है, है ना, इरिथ्रोपोइटिन पेप्टाइड हार्मोन है। पाचन पथ में gastrin peptide hormone, secretin, gastrin आमाशय रस पे काम करेगा, सीक्रेटिन अग्नाशय ग्रंथि पर काम करेगा, कोलेसिस्टोकाइनिन अग्नाशय और पित्त रस, पित्त का जो आशय है गॉल ब्लैडर, पित्ताशय और आपके पैंक्रियाज दोनों पे काम करेगा। और जो जीआईपी है, गैस्ट्रिक इनहिबिटरी पेप्टाइड, ये क्या कर रहा है, ये जो है आपका जो जठर रस की मात्रा को घटा रहा है। क्लियर रहेगी बातें। तो ये सारी बातें हमने एंडोक्राइन सिस्टम दो क्लास दी हैं, नोट से पढ़ा इसलिए थोड़ा टाइम कम लग गया, बाकी डिटेल्स में कोई कमी नहीं छोड़ी है। इससे बेस्ट डिटेल्स आपको एंडोक्राइन ग्लैंड्स हार्मोन्स के बारे में आपको नहीं मिलेंगी। टॉपिक को पूरा पढ़िएगा, स्पेशली एड्रीनल ग्रंथि और आपकी पिट्यूटरी जो है दोनों आपको मेहनत करवाएंगी, दोनों को आपको याद करने में दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा क्योंकि टिपिकल है, थोड़ा सा आपको प्रॉब्लमेटिक है, थोड़ा सा आपको दिक्कतें करेंगे, लेकिन पढ़ते जाएंगे तो कोई खास प्रॉब्लम नहीं आएगी। रिपीट एंड रिवाइज का कंसेप्ट है, ठीक है। बीमारियां याद रखिएगा, देखो मैं रिपीट करवा देता हूं। थायराइड ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि की थायरोक्सिन हार्मोन की कमी से बच्चों में क्रिटिनिज्म, वयस्कों में मिक्सोडीमा, ठीक है। थायरोक्सिन हार्मोन अगर आयोडीन की कमी से हो रहा है तो थायराइड ग्रंथि फूल जाएगी, घेंगा हो जाएगा, गोइटर हो जाएगा, गलगंड हो जाएगा। अगर अगर थायरोक्सिन हार्मोन की अधिकता हो जाती है तो आंखें बाहर निकल जाएंगी, उसको बोलेंगे एक्सोप्थैल्मिक गोइटर या नेत्रोसेंधी घेंगा।
ऑटोइम्यून प्रॉब्लम की वजह से, स्वयं प्रतिरक्षा विकार की वजह से अगर थायरोक्सिन हार्मोन की मात्रा कम हो जाती है तो इसको हाशिमोटो रोग बोलते हैं। और थायरोक्सिन हार्मोन की मात्रा बढ़ जाती है ऑटोइम्यून ऑर्डर के कारण, ऑटोइम्यून डिसऑर्डर के कारण, तो उसको ग्रेव्स रोग बोलते हैं। थायराइड ग्रंथि में छोटी छोटी गांठें हो जाएंगी, उसको प्लूमर बीमारी कहेंगे, प्लूमर, ठीक है। उसके बाद हमने बात की पैराथायराइड, पैराथायराइड हार्मोन की अधिकता से ऑस्टियोपोरोसिस, हड्डियों में छिद्र हो जाएंगे, और पैराथायराइड हार्मोन की कमी से टिटेनी नाम की बीमारी। थाइमस ग्रंथि से हमने कोई हार्मोन पढ़ा नहीं पढ़ा है, थाइमस, थाइमोसिन पढ़ा है, थाइमोसिन जो है एंटीबॉडीज बना रहा है। मेलेटोनिन क्या कर रहा है वो मैं बता चुका हूं। मेलेटोनिन की मात्रा अंधेरे में ज्यादा और दिन में कम उत्पादन होता है। अंधे बच्चों में मेलेटोनिन की मात्रा कम होती है। मेलेटोनिन की मात्रा बचपन से ही किसी में कम है तो लैंगिक विकास जल्दी आएगा, और बचपन से मेलेटोनिन की मात्रा ज्यादा है तो लैंगिक विकास क्या होगा, देरी से आएगा। क्लियर। तो मेलेटोनिन का लैंगिक विकास पर प्रभाव कैसा है, नेगेटिव इफेक्ट है, ठीक है। इसके अलावा थाइमस ग्रंथि और पीनियल ग्रंथि दोनों ही, मैं ये चीज आपको और बता देता हूं, थाइमस और पीनियल दोनों ग्रंथि उम्र के साथ क्षतिग्रस्त होती चली जाती हैं, ये भी नोट कर लीजिएगा। थाइमस और पीनियल दोनों ही, पीनियल को 50 वर्ष की उम्र के बाद मस्तिष्क की रेत कहते हैं, किसी काम की नहीं है। और थाइमस ग्रंथि भी जैसे जैसे उम्र बढ़ती है वैसे वैसे क्षीण होती जाती है, इनएक्टिव होती जाती है। ये दोनों ग्रंथियों के बारे में याद रखिएगा। क्लियर, सिंपल। उसके बाद हमने अग्नाशय ग्रंथि का जो अंतःस्रावी भाग था उसको लैंगरहैंस की दीपिका कहा, जिसमें हमने अल्फा, बीटा और डेल्टा कोशिकाएं पढ़ी। अल्फा से ग्लूकागोन हार्मोन, बीटा से इंसुलिन हार्मोन और डेल्टा से सोमेटोस्टेटिन हार्मोन। एड्रिनल ग्रंथि में कॉर्टेक्स और मेडुला दो भाग पड़े। कॉर्टेक्स से हमने तीन प्रकार के हार्मोन पढ़े, शर्करा का संतुलन करने वाले ग्लूकोकॉर्टिकॉइड, लवणों का संतुलन करने वाले मिनरलोकॉर्टिकॉइड और लैंगिक लक्षणों का कंट्रोल करने वाले गोनाडोकॉर्टिकॉइड। मेडुला से हमने पढ़ा एड्रेनलिन, नॉर एड्रेनलिन, ठीक है। एक एक चीज को डिस्कस किया। पीयूष ग्रंथि के द्वारा हमने जो अग्र पीयूष और पश्च पीयूष के हार्मोन पढ़े। अग्र पीयूष में ग्रोथ हार्मोन, एसटीएच, सोमेटोट्रोपिक हार्मोन। अगला टीएसएच जिसके द्वारा थायराइड पर नियंत्रण हो रहा है, एसीटीएच जिसके द्वारा एड्रेनल ग्रंथि के कॉर्टेक्स भाग पर नियंत्रण हो रहा है, एमएसएच जिसके द्वारा त्वचा की मेलानोसाइट कोशिका पर नियंत्रण हो रहा है, एलटीएच या लैक्टोजेनिक हार्मोन जिसके द्वारा दुग्ध ग्रंथियों पर नियंत्रण हो रहा है, गोनेडोट्रोपिन हार्मोन जननांगों पर नियंत्रण करने के लिए एलएच, एलएच जो है पुरुषों में टेस्टोस्टेरोन, महिला में एस्ट्रोजन के उत्पादन को प्रभावित कर रहा है। एफएसएच हार्मोन, एफएसएच हार्मोन पुरुषों में शुक्राणु, महिला में अंडाणुओं के उत्पादन को कंट्रोल कर रहा है। ये अग्र पीयूष के हार्मोन हो गए। पश्च पीयूष के हार्मोनों में आपके पास ऑक्सीटोसिन और वैसोप्रेसिन है, ठीक है, दोनों के बारे में डिटेल में बात की है, सारा सब कुछ कंप्लीट। तो उम्मीद करता हूं चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। अच्छे से नोट्स बनाइएगा, अच्छे से जो है स्क्रीनशॉट वगैरह कवर कीजिएगा। आगे बात करेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए लेता हूं विदा, टाटा बाय बाय, जय हिंद।